हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपके लिए एक बार फिर आपकी एग्जाम की तैयारी के लिए लेकर आ गई हूँ चैप्टर नंबर ट्वेल्थ, यानी जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर में से एक है उसका One Shot. चैप्टर नंबर इलेवन हमने कर लिया है, उससे ही जुड़ा हुआ है चैप्टर नंबर ट्वेल्व, जहां पे हम BIOTECHNOLOGY के क्या-क्या उपयोग है उसके बारे में देखिए देखेंगे। और यहाँ पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आने वाले हैं, क्योंकि इस पे हर साल मतलब चैप्टर नंबर इलेवन और ट्वेल्व में से मिनिमम आपको बड़े क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं, यानी कि शॉर्ट तीन नंबर वाले या पांच नंबर वाले क्वेश्चंस की बात करूं, तो यहां पर सबसे ज्यादा आने के चांसेस हैं। इनमें से एक जरूर मिलता है हर साल। और हमें इसमें जो जो मेन मेन चीजें हैं कि ये है क्या चैप्टर, तो यहाँ पे हमें बात करनी है कि हमने BIOTECHNOLOGY के सिद्धांत पढ़ लिए, प्रोसेस पढ़ ली, लेकिन इसमें हमें उपयोग कहाँ कहाँ किया हमने। तो देखो, एक तो कृषि क्षेत्र में उपयोग पढ़ना है। कई बच्चों को भाई पूरा चैप्टर याद होता है, लेकिन उन्हें ये पता ही नहीं होता है कि भाई उपयोग कहाँ पे। क्वेश्चन लॉन्ग टाइप में आया हुआ है कि कृषि के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग बताओ, या फिर चिकित्सा के क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का पता करो, या आणविक निदान। ये मेन तीन उपयोग हमें यहाँ पे पढ़ने हैं। हालांकि चिकित्सा के क्षेत्र में ही आणविक निदान भी आता है, तो ये भी आपको इसके अंदर ऐड ही करना है। तो मेन दो चीजें हमें पढ़नी है और इस पे लॉन्ग क्वेश्चन आता है। बिल्कुल आप मॉडल पेपर उठा के देख सकते हैं, इस साल वाले जो हमने चार मॉडल पेपर किए हैं, यूपी, बिहार, राजस्थान और एमपी, सब में इस पे एक क्वेश्चन जरूर है लॉन्ग या शॉर्ट में से। तो मैं तीन या पांच नंबर पक्के हैं आज के इस चैप्टर से, ठीक है। तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। और मेनली इस चैप्टर के अंदर दिक्कतें आती है कि लिखे कैसे, हमें पता जरूर होता है, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट नोट टाइप के बहुत क्वेश्चन आते हैं और हमें लिखने की गड़बड़ से परेशानी होती है। इसलिए मैंने कुछ भी यहाँ पे काटा नहीं है और बिल्कुल आपको लिखा हुआ मिलेगा, मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगी शॉर्ट में, लेकिन आप लिख सकते हैं। और शॉर्ट नोट बनाता था तो मैंने आपको सिखाई दिया है। सबसे पहले बात करते हैं कि कृषि के क्षेत्र में हमने क्या-क्या उपयोग किया है BIOTECHNOLOGY का। तो कृषि के क्षेत्र में मेनली हमने उपयोग किया है, एक तो कृषि रसायन यूज करते हैं हम, ठीक है। तो कृषि रसायन आपको पता है बहुत नुकसानदायक होते हैं, केमिकल्स होते हैं। हमने कहा कि पौधों पे हम जब इसको छिड़कते हैं तो पौधों को भी नुकसान होता है, इसके साथ रहने वाले जो लाभदायक कीट हैं वो भी मर जाते हैं, ठीक है। और ये पारिस्थितिकी खाद्य श्रृंखला यानी कि फूड चेन में जाते हैं या हमारे द्वारा खाए जाते हैं, तो हमें भी इससे बहुत सारी बीमारियां होती है। तो इसको एक तो कम करना था हमें, ठीक है। उसके बाद हमें बात करनी है जैविक खेती की, जो आजकल बड़ी पॉपुलर है। तो जैविक खेती हमारे लिए अच्छी है क्योंकि वहां पे हम ऑर्गेनिक खाद यूज करते हैं, ठीक है। गायों का गोबर, बायोगैस से जो खाद बनाते हैं उसको यूज करते हैं, तो आजकल ये बड़ी ट्रेंड में है। लेकिन उससे भी ज्यादा एडवांस हमें बात करनी है जैव प्रौद्योगिकी की, जहां पे हमने आनुवांशिकी अभियांत्रिकी जैव प्रौद्योगिकी बोलो, जेनेटिक इंजीनियरिंग बोलो, BIOTECHNOLOGY बोलो, सब में यही कहानी है। जब क्योंकि BIOTECHNOLOGY का मतलब ही यही है, जीन्स में फेरबदल। तो इसके आधार पर हमने कृषि को नए मुकाम दिए हैं और बहुत सारे ऐसी चीजें हमने करी है BIOTECHNOLOGY की हेल्प से, जैव प्रौद्योगिकी की हेल्प से, और वो क्या की है वो हमें देखनी है, क्योंकि भाई चैप्टर का नाम ही यही है, जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग, ठीक है। और हो सकता है कि आपको लॉन्ग यानी पांच नंबर में सिर्फ ये दे दे, जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग बताओ, पांच नंबर, तो आपको भाई चिकित्सा वाला भी बताना पड़ेगा, आपको जो है, अ, कृषि वाला भी बताना पड़ेगा और आणविक निदान भी बताना पड़ेगा, और ये सब शॉर्ट करना पड़ेगा, सब कुछ एक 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 पैराग्राफ में करना पड़ेगा, मतलब पूरा चैप्टर लिखने को भी आ सकता है। अब उसको शॉर्ट कैसे करेंगे तो वो भी हम देखते जाएंगे भाई। चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं कृषि वाली। तो कृषि में हमें क्या जरूरत पड़ी, तो कृषि के लिए हमने कहा कि भाई रासायनिक पदार्थ बहुत हानिकारक होते हैं। वो क्वेश्चन एक बार ये भी आया हुआ है कि रासायनिक पदार्थ तो को, आ, उपयोग में लेने से क्या नुकसान होते हैं और इसका हमने क्या सॉल्यूशन निकाला है। तो भाई क्या सॉल्यूशन निकाला है, जैव प्रौद्योगिकी में हमने जेनेटिक मॉडिफाइड फसलें उगाना शुरू कर दिए। तो पहला क्वेश्चन तो यही बनता है बहुत बार, मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस में और मॉडल पेपर में भी है, जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव किसे कहते हैं या आनुवंशिक जीव किसे कहते हैं। तो जीव का मतलब सिर्फ एनिमल से नहीं है, यहाँ पे प्लांट प्लस एनिमल दोनों की बात हो रही है। तो हमने सबसे पहला उपयोग इसका फसल के अंदर किया। हमने ऐसी फसलें उगाई जिसमें हमने कुछ फेरबदल कर दिया उनके जीन में, उन, उनमें कोई ऐसा जीन डाल दिया, उनमें कोई ऐसा प्रोटीन डाल दिया जिससे फसलें जो है अच्छे से उगने लगी, उनको खाने वाले टिड्डे विड्डे हैं उनसे भी उनको बचाव मिलने लगा। तो सबसे पहले परिभाषा क्या है जेनेटिकली मॉडिफाइड जीवों की, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, पारजीनी जंतु भी कहते हैं। पारजीनी जंतु बोले या जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव बोले, एक ही परिभाषा रहेगी। क्या किया जाता है तो परिभाषा देख लो, बहुत बार आई हुई है कि, अ, कृषि में निर्भर न हो और नगण्य हो सके, ताकि इन कृषि को रासायनिक द्वारा पर्यावरण से बचा जा सके। इसके लिए हमने क्या किया है, जेनेटिकली मॉडिफाइड फसलें बनाई हैं और जेनेटिक, जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव बनाए हैं। परिभाषा आ रही है अभी। तो आनुवंशिक रूपांतरित जीव किसे कहते हैं, तीन नाम है इसके, जेनेटिकली मॉडिफाइड इंग्लिश में जिसको जीएमओ भी कहते हैं, कई बार जीएमओ के नाम से भी आता है ये, तो तीनों नाम याद रखने, जीएमओ, रूपांतरित जीव और पारजीनी जंतु, ठीक है। पारजीनी जंतु, सबसे ज्यादा पारजीनी जंतु कौन है, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, चूहे हैं, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। कृषि में भी है, प्लांट में भी है। तो हमें बात करेंगे कि क्या है ये परिभाषा है, इसकी डेफिनेशन लिख ले, पारजीनी जंतु या जेनेटिकली मॉडिफाइड जंतु क्या है? जीवधारी, पादप, जीवाणु, कवक, जंतु, देखो सब आ गए हैं इसके अंदर, आदि जिनके जीनों को फेरबदल करके परिवर्तित किया जाता है, आनुवांशिक रूपांतरित जीव या जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव या पारजीनी जंतु कहलाते हैं। अब जंतु है तो जंतु लिख देना, ठीक है। अगर सिर्फ जीव बोला है तो ये तीनों लिखना पड़ेगा, पादप, जीवाणु, कवक और जंतु। लेकिन अगर आपको सिर्फ पारजीनी जंतु बोले तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जंतुओं, जंतु जिनके, तो भाई जंतु लिख देना यहाँ पे, क्योंकि हमें सिर्फ जंतु के बारे में पूछा है। लेकिन जीव बोले तो सबके एग्जाम्पल देने पड़ेंगे। आनुवंशिकी अभियांत्रिकी में हम क्या करते हैं भाई, क्या करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड जीवों में हम किसी वांछित जीन को, जो हमारा जीन है जिससे हमें कोई प्रोटीन चाहिए, जिसमें जिससे हमें कोई प्रतिरोधक क्षमता चाहिए, उसका जीन वहां से उठा के उस पौधे या जीव के अंदर, कोई भी जीव, मैं अब जीव शब्द बोलूं तो समझ जाना कि वो इनमें से कोई भी हो सकता है, उसके अंदर डाल देते हैं। अब हमने उसमें कोई दूसरा जी, जीन डाल दिया है, कोई डीएनए डाल दिया है, इसीलिए वो क्या बन गया है, जेनेटिक मॉडिफाइड हो गया है, क्योंकि उसका जीन हमने बदल दिया। पहले जो उसके जीन थे उसमें बाहर का जीन लाके जोड़ दिया है। तो भाई प्रतिलिपियां करवा देते हैं, या फिर दूसरा तरीका हम क्या कर सकते हैं, उसका कोई खराब जीन है जो दूसरों को नुकसान पहुंचा रहा था, उस जीन को वहां से काट के ही हटा देंगे कि चलो निरात हुई, अब वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो या तो मून करके, ठीक है, या फिर उसमें कोई उलट फेर करके हम क्या बनाते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है पारजीनी जीवों के लिए बोलचाल की भाषा में जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव शब्द यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलें, यहाँ पे मेन ये थी, ये शॉर्ट पे आती है, क्वेश्चन बनता है इस पे, इसलिए इसको ध्यान रखिए। उसके बाद है कि हमने क्या किया, कई लाभदायक परपोषी पौधे और जंतु जो है इसके उपयोग के लिए लाभदायक होते हैं। जीएमओ से हमने कई पौधे और ऐसे जीव बनाए हैं जो हमारे लिए, इस प्रकृति के लिए लाभदायक हो सकते हैं। आनुवांशिक रूपांतरण द्वारा क्या कर सकते हैं हम, सबसे पहला देखो ये पूछा जाता है कि पारजीनी जंतु क्यों बनाए जा रहे हैं, ये क्यों का आंसर है, ठीक है। पारजीनी या आनुवांशिकी रूपांतरित जीव क्यों बनाए जाते हैं, तो पहला ये शॉर्ट में आ सकता है, अजैविक प्रतिबल जैसे सूखा, ठंड, लवण, ताप के प्रति अधिक सहिष्णु फसलों का निर्माण करने के लिए। इससे हम ऐसी फसलें बना सकते हैं जिससे वो फसलें पाला गिर जाए, तेज बारिश हो जाए, बहुत ज्यादा टेम्परेचर हो जाए, सूखा गिर जाए, उसमें भी वो डटी के डटी रहती है। पहले क्या होता था, थोड़ी सी तेज बारिश हो गई तो फसलें खराब हो जाती थी, अब ऐसा नहीं होता। जेनेटिकली मॉडिफाइड में हमने कुछ ऐसे जीन्स डाल दिए हैं जिसकी वजह से वो सूखा, ठंड इनको एक हद तक सहन कर पाती है। दूसरा, रासायनिक पीड़कों पर निर्भरता खत्म हो जाएगी। हम जो रासायनिक पीड़क यूज कर रहे हैं, केमिकल यूज कर रहे हैं, डीडीटी, यूरिया। इससे क्या हो रहा है, कुछ लाभदायक कीट भी मर जाते हैं आसपास के, प्लस पौधों को भी नुकसान होता है। फिर जब वो पौधे हम खाते हैं और उस पर कोई केमिकल रह जाता है या कोई केमिकल कोशिका के अंदर चला गया पौधे की, और फिर हमने वो फ्रूट या जो भी है खा ली पत्ती, तो हमारे अंदर भी वो रसायन क्या कर सकता है, विषाक्त हो सकता है। तो इस समस्या से निपटने के लिए हमने केमिकल जो पेस्टिसाइड्स थे छिड़कते हैं ना खेतों में, उससे निरात मिल जाएगी। अगर हम फसल को ही मॉडिफाइड कर देंगे तो उसको वो कीड़ा खाएगा नहीं। इसका उदाहरण क्या देखेंगे हम इस चैप्टर के अंदर, हम बीटी कॉटन देखेंगे, ठीक है, बीटी वाला इसका एग्जाम्पल है, बीटी कॉटन, बीटी ब्रिंजल। अभी देखेंगे आगे। कटाई पश्चात होने वाले नुकसानों को भी कम कर सकते हैं। फसलें जब कट जाती है तो उनको स्टोर किया जाता है, वहां पे चूहे है ना, वहां पे धूप, मान लो कोई ऐसी जगह रखा है जहाँ गीला हो रहा है, तो ऐसी फसलें बनाते हैं जिनको कोई जीव खा नहीं पाए। अगर मान लो कोई चूहा उस फसल को खाता है तो वो चूहा मर जाता है, तो भाई वो अब चूहों में खबर फैल जाएगी कि भाई इस फसल को खाने से हम मर सकते हैं, तो वो चूहे फिर उस फसल को नहीं खाएंगे, ठीक है। तो ये भी हम कर सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं हम क्या क्या कि पौधे और खनिज की क्षमता में वृद्धि कर सकते हैं। मान लो आप कोई ऐसी फसल बनाना चाहते हैं जिसमें खनिज तत्व ज्यादा हो, इसका उदाहरण क्या है, ये देखो फोटोग्राफ, हमने क्या बनाया है, येलो राइस यानी कि गोल्डन राइस जो हमने बनाए, ये इसका उदाहरण है। हमने क्या किया गोल्डन राइस में, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, इसी साल मॉडल पेपर के अंदर है, ठीक है, और पहले भी आया हुआ है। गोल्डन राइस क्या है, किसी फसल के अंदर हम कोई ऐसा जीन प्रवेश करवा दें जिससे उसके खनिज तत्वों की मात्रा बढ़ जाए। जैसे हमने चावल में क्या किया, एक जीन प्रवेश करवा दिया विटामिन ए का, ठीक है, विटामिन ए, ये पूछा जाता है इसमें क्या होता है। हमने एमसीक्यू में भी बहुत सारे एमसीक्यू इस टॉपिक पे कर लिए, बार बार घूम फिर के ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है, ठीक है। विटामिन ए डाला इसके अंदर। अब विटामिन ए का प्रीकर्सर क्या होता है, तो हमने कहा था विटामिन ए जो है वो बीटा कैरोटीन से बनता है, बीटा कैरोटीन से बनता है, और बीटा कैरोटीन येलो कलर का होता है। तो जब हमने विटामिन ए का जीन चावल में डाला तो बीटा कैरोटीन येलो कलर का होता है जो विटामिन ए बनाता है। पहले बीटा कैरोटीन बनता है, उसके बाद विटामिन ए बनता है, ठीक है। तो ये पीले कलर का होता है, इस वजह से चावल में ये जीन हमने जैसे ही डाला तो चावल पीले कलर के हो गए, इसीलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, गोल्डन राइस कह रहे हैं। ये पूछा जाता है गोल्डन राइस को गोल्डन राइस क्यों कहते हैं, इसमें कौन सा पोषक तत्व है, इसमें विटामिन ए है, ठीक है। अगर विटामिन ए ऑप्शन में नहीं होगा तो बीटा कैरोटीन होगा, तो दोनों आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। या लिख देती हूं मैं, हालांकि या लिखना सही नहीं है क्योंकि ये प्रीकर्सर है उसका। तो हम यहाँ पे ये एग्जाम्पल इसका हो गया, ठीक है। विटामिन ए समृद्ध हमने गोल्डन राइस बना लिए।
उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, वैकल्पिक संसाधनों की हम क्या कर सकते हैं, उद्योगों में, ईंधन में, भोजनीय पदार्थों में इसकी आपूर्ति भी कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीजें हमने ऐसी बनाई हुई है फसलों के अंदर जो हमारे औद्योगिक क्षेत्र में, खाद्य कृषि क्षेत्र में हमें लाभ पहुंचा रही है। ठीक है, चलिए, ये किसका आंसर था? ये आनुवांशिक रूपांतरित जीव क्यों बनाए जाते हैं उसका आंसर था। अब बात करते हैं बीटी कपास। तो कृषि में आपको उपयोग पूछ ले, कृषि में जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग पूछ ले, तो सबसे पहला आपको ये एग्जाम्पल देना है कृषि में। ठीक है, पहला बीटी कॉटन बनाया हमने। ये क्या है? ये जेनेटिकली मॉडिफाइड जीएम फसल है भैया, जीएम फसल, genetically modified plant, BT cotton. हालांकि सबसे पहले बीटी कॉटन नहीं बनी थी, सबसे पहले कौन बना था ये भी आपको याद रखना है। सबसे पहले बना था बीटी ब्रिंजल। सबसे पहले कौन सा बना था? बीटी ब्रिंजल बना था। उसके बाद हमने बीटी कॉटन, बीटी टमाटर, बहुत सारी चीजें बनाई। अब क्या है बीटी फसल या बीटी क्या है? तो एक जीवाणु होता है, ये कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है मैम ये बीटी क्या है। भाई बीटी जो है इसका शॉर्ट फॉर्म है बीटी। देखो बैसिलस थुरिंजिएंसिस, तो इसका बी और इसका टी ऐसे ले लिया है। एक जीवाणु होता है जिसका नाम क्या है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया हुआ है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या है? एक बैक्टीरिया होता है, उसके अंदर एक विशेष प्रकार की प्रोटीन पाई जाती है। ये प्रोटीन क्या करती है, अगर ये प्रोटीन कोई कीड़ा खा ले, कोई कीट खा ले तो उसको मार देती है। सवाल इस पे दो तीन तरह के बनते हैं। पहला सवाल, ये प्रोटीन बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर रहती है लेकिन इसको क्यों नहीं मारती, कीटों को ही क्यों मारती है, जो कीट खा रहा है उसी को क्यों मार रही है और बैसिलस थुरिंजिएंसिस को क्यों नहीं मार रही? पहला क्वेश्चन। दूसरा, ये कौन कौन से कीटों को मारती है? तो भाई ये ऑर्थोपोडा लिख लो यहाँ पे, ऑर्थोपोडा के कीट जो है मैंने आपको दो तीन नाम बताए थे, लेपिडोप्टेरा, कोलियोप्टेरा और डायोप्टेरा। ठीक है, इसको तीनों के कैटेगरी के कीटों को ये मार देती है। अब ये करती क्या है, इसके अंदर एक विशेष प्रकार की प्रोटीन है बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर, तो हमने बैसिलस थुरिंजिएंसिस को ही शॉर्ट में क्या कहा, बीटी कहा। कई बार पूछ लेते हैं बीटी क्या है, देखो बात को ध्यान से सुनना, अगर आपसे बोले बीटी प्रोटीन क्या है या बीटी क्या है, तो बीटी तो क्या है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस है। बीटी प्रोटीन क्या है, तो बीटी एक प्रकार का क्या है, जीव विष है, टॉक्सिक है भाई, विष का मतलब टॉक्सिक, विषाक्त है, जो एक जीवाणु जिसे बैसिलस थुरिंजिएंसिस कहते हैं से निर्मित होता है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, हमने क्या किया, इसका उपयोग किया, हमने कैसे इसका उपयोग किया, पहले बात सुनेंगे कि हम पहले क्या यूज करते थे, जैव पीड़क के रूप में हमने इसको यूज किया। क्वेश्चन इस पे भी आता है, एक जैव पीड़क का नाम बताओ, एक जैव नियंत्रक का नाम बताओ।
जैव नियंत्रक, जैव नियंत्रक क्या होते हैं, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। जैव नियंत्रक मतलब बायो कंट्रोलर। तो ये बायो कंट्रोलर के एग्जाम हम एग्जाम्पल ही पढ़ रहे हैं, बायो कंट्रोलर के एग्जाम्पल ही पढ़ रहे हैं। ये जैव नियंत्रक है, जीव के माध्यम से आप फसल के नुकसान को नियंत्रित कर रहे हो। क्वेश्चन आया हुआ है जैव नियंत्रक क्या होते हैं। सूक्ष्म जीवों के माध्यम से विभिन्न प्रकार के फसलों में रोगों और उनसे जुड़ी समस्याओं को नियंत्रित करना क्या कहलाता है, जैव नियंत्रक कहलाता है। तो ये बीटी कॉटन जो हमने बनाया ये जैव नियंत्रक के रूप में बनाया था, ठीक है। तो अभी क्या है, कौन-कौन सी फसलें बनाई है हमने, बीटी मक्का भी बनाया है, बीटी टमाटर भी बनाया है, बीटी आलू भी बनाया है। सबसे पहले बीटी ब्रिंजल बनाया था। अब बात को सुनेंगे, बैसिलस थुरिंजिएंसिस में एक वृद्धि के लिए एक अवस्था होती है जिसमें एक प्रोटीन पाई जाती है। ये प्रोटीन पे क्वेश्चन है कि ये प्रोटीन कैसी है, इसको क्रिस्टलीय प्रोटीन कहते हैं, क्रिस्टलीय प्रोटीन कहते हैं, क्रिस्टलीय प्रोटीन, ठीक है। एक क्रिस्टलीय प्रोटीन पाई जाती है क्योंकि ये क्या होती है, क्रिस्टल फॉर्म में होती है, और एक विषैली कीटनाशी प्रोटीन है, ये कीटों को मार देती है। लेकिन कैसे मारती है, ट्रिक से, षड्यंत्र रचा था आपको याद है, कीट द्वारा इस प्रोटीन को खा लिए जाने से। अगर कोई कीट इसको खा ले, बीटी क्या है, एक जीवाणु है, ये पौधों के अंदर ऊपर कहीं मिल जाए, मान लो कोई बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया जो है इसको कोई कीट खा ले, तो ये उस कीट को मार देती है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक ऐसी प्रोटीन है जो कीट के लिए मौत का कारण बन सकती है। लेकिन ये कीट के लिए मौत का कारण क्यों बनती है, बैसिलस के लिए मौत का कारण क्यों नहीं है? भाई उसी के अंदर रह रही है, पॉइजनस है, तो बैसिलस को नुकसान क्यों नहीं पहुंचा रही है? उसका आंसर ये, क्यों नहीं मारती भाई? क्योंकि जब ये प्रोटीन बैसिलस के अंदर होती है तो ये निष्क्रिय अवस्था में रहती है, ये निष्क्रिय अवस्था में रहती है, ठीक है। जब कीट इसको खाता है, जब कोई कीट इस बैसिलस को खा जाए तो कीट के अंदर ये कहाँ जाती है, आहार नाल में जाती है, और आहार नाल में इसको क्षारीय पीएच मिलती है। इस पे भी एक ऑब्जेक्टिव आया हुआ है, एमसीक्यू करा भी है हमने पिछले बोर्ड एग्जाम्स में। जब ये कीट के अंदर जाती है, मान लो ये कीट है, ठीक है, इसके अंदर ये बैसिलस को खा लिया इसने, बैसिलस बैक्टीरिया को खा लिया, तो जब ये खाता है तो ये प्रोटीन जब इसके अंदर जाती है तो इसको क्या मिलता है, क्षारीय माध्यम मिलता है। ये क्षारीय माध्यम बीटी के अंदर नहीं है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस जीवाणु के अंदर ये क्षारीय माध्यम नहीं मिल पाता, इसलिए वो बैसिलस थुरिंजिएंसिस को नुकसान नहीं पहुंचाती। लेकिन जैसे ही ये क्रिस्टल प्रोटीन इस कीट के अंदर जाती है, इस कीड़े के अंदर जाती है, तो उसको क्षारीय माध्यम मिल जाता है और वो क्या हो जाती है, एक्टिव हो जाती है, सक्रिय हो जाती है। और सक्रिय हो जाती है तो भाई ये अपना प्रकोप दिखाती है और इस कीड़े को मार देती है। बस यही काम हमें करना है। अब हमने क्या किया है, हमने एक जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल बना ली है इसका यूज करके, बैसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया का यूज करके हमने क्या किया, एक फसल बना ली है। ठीक है, अब ये फसल बनाई कैसे है वो बता रहे हैं, लेकिन ये जो विष है जो बैक्टीरिया के अंदर पाया जा रहा है ये बनता कैसे है? तो भाई कोई भी चीज आपको पता है डीएनए से बनती है, डीएनए से आरएनए बनती है, आरएनए से प्रोटीन बनती है। तो ये एक विशेष प्रकार की जो विषैली प्रोटीन है ये एक जीन से बनती है। इस जीन का नाम आपको याद करना है, क्वेश्चन ऐसे पूछा हुआ है, क्राई जीन क्या होता है, क्राई जीन क्या है? तो ये रहा क्राई जीन। बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर हम कैसे लिखेंगे इसको, ठीक है, कैसे लिखेंगे, यहां से लिखना शुरू करेंगे। बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर विषैले प्रभाव वाली प्रोटीन कोड करने वाली जीन को, जीन जो होती है, यहाँ पे तो लिखा हुआ है भाई कपास को, कपास के अंदर डाली है हमने, वो ठीक है, हम मैं आपको ये लिखना बता रही हूँ, लिखोगे कैसे। बैसिलस थुरिंजिएंसिस के अंदर एक विषैली प्रोटीन पाई जाती है जिसे क्रिस्टल प्रोटीन कहते हैं, इसे क्राई प्रोटीन कहा जाता है। यह क्राई प्रोटीन एक विशेष प्रकार के जीन से निर्मित होती है जिसे क्राई जीन कहते हैं। ठीक है, इसको कोड करने वाला जीन कौन सा है, क्राई जीन। प्रोटीन कौन सी है, क्राई प्रोटीन। ठीक है, विशिष्ट प्रकार की प्रोटीन होती है और ये कीटों को क्या कर देती है, मार देती है। अब ये क्राई प्रोटीन जो है वो दो प्रकार की है, एक तो जो कपास को बचा रही है, एक और प्रकार की प्रोटीन है जो मक्के को भी से को भी बचाती है। हमने बीटी मक्का भी बनाया है ना भाई, वो कैसे बनाया? तो दो तरह की प्रोटीन अलग-अलग मिल रही है हमें बैसिलस के अंदर, कपास वाले के लिए अलग मिल रही है और मक्के के लिए अलग मिल रही है। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, देखो जीन का चुनाव फसल पे किया जाता है। भाई फसल कौन सी है उस पर डिपेंड करेगा, कपास है मक्का है, आप उस पर डिपेंड करेंगे कि आपको क्या सेलेक्ट करना है। कपास के लिए कौन सी प्रोटीन है, ये देखो यहाँ पे भी क्वेश्चन है। कपास के लिए cotton bollworm, cotton bollworm के लिए दो प्रोटीन हमारे पास है, एक दो प्रोटीन या प्रोटीन को बनाने वाला जीन बोल दो, दो जीन है, एक तो क्राई एसी और क्राई सेकेंड ए बी। इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, इसी साल मॉडल पेपर के अंदर है। क्या है ये, देखो कैसे याद करोगे, कॉटन में बॉल होती है, कॉटन कैसे उगता है, कॉटन का पौधा देखा है भाई, ऐसे उस पर बॉल लगती है ना कपास की, ऐसे बॉल लगी हुई होती है। तो बॉल से याद करना है कि ये कौन सा रोग है, कॉटन बॉलवर्म। एक कीड़ा होता है, वो क्या करता है, कॉटन की बॉल को खा जाता है, छेद कर देता है उसके अंदर, है ना, कॉटन की बॉल में ऐसे छेद कर देता है। एनसीईआरटी में पिक्चर भी दे रखा है। अब ये जो बॉलवर्म कीड़ा है, इसको मारने के लिए हमने क्या किया, वो जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस था, जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस का क्राई जीन था, उसको हमने कपास के अंदर डाल दिया और क्या बना दिया, एक मॉडिफाइड फसल बना दी कपास की, जिसको हम क्या कह रहे हैं, बीटी कपास कह रहे हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। हमने बेसिलस का जीन लिया और कपास के पौधे में डाल दिया। अब जब भी ये कीट, कौन सा कीट, ये कॉटन बॉलवर्म का कीट, इसको खाता था तो क्या होता था, वही सेम चीज, उसके अंदर वो प्रोटीन जाएगा, क्षारीय माध्यम मिलेगा और वो कीड़ा मर जाएगा, क्योंकि ये विषैला प्रोटीन है। मक्के और कपास के लिए दो अलग-अलग प्रोटीन है हमारे पास। बेसिलस के अंदर दो प्रकार के हमें जीन मिल रहे हैं। एक जीन मिल रहा है क्राई एसी और क्राई सेकेंड एबी। ये किसके लिए है, ये कपास के लिए है। और कपास के कौन से रोग के लिए है, रोग तो क्या है, कीड़ा खा रहा है इसको, बॉलवर्म के लिए। तो आप इसको याद कैसे करोगे, कपास में बॉल होती है तो कपास का कौन सा कीड़ा है, कॉटन बॉलवर्म। उसके लिए कौन सी दो प्रोटीन है, क्राई एसी और क्राई एबी। ये ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है मॉडल पेपर के अंदर, ठीक है। ऑप्शन थे, पूछा हुआ था बॉलवर्म के लिए कौन सा है। ऐसे ही मक्के में होता है कॉर्न बोरर। मक्के में क्या होता है, कॉर्न बोरर होता है। इसमें कीड़ा क्या करता है, मक्के के तने में छेद कर देता है। बोरर, बोरर का मतलब होता है छेद करना। अब उस कीड़े को मारने के लिए हमने वही बेसिलस का जीन जो है वो मक्के में डाल दिया, मक्के के पौधे में। अब मक्के के पौधे में जो जीन डाला है उसका क्या नाम है, क्राई एबी है। तो सब ये बेसिलस से बने हुए, लेकिन अलग-अलग नाम है। तो भाई मक्के के लिए कौन सा है, कॉर्न नाम आ रहा है, देखो इसमें कॉर्न का मतलब मक्का, तो ये मक्के में डाला हुआ है। और कई बार क्या करता है एग्जामिनर, चालाकी, ये कॉर्न शब्द देता ही नहीं है, कहता है बोरर के लिए कौन सा जीन है। तो आपको बोरर ध्यान रखना है कि कॉर्न बोरर है, ठीक है। मक्के में छेद हो रहा है, कपास में बॉल वर्म है, क्योंकि कपास में बॉल बनती है और मक्के में छेद हो रहा है, ठीक है, याद हो जाएगा। तो मक्के के लिए हमारे पास कौन सा जीन है, क्राई ए बी। ये सब जीन बेसिलस के अंदर ही है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखने, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, फिर से बोल रही हूँ। क्राई जीन क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो क्राई जीन क्या है वो देख लिया हमने, बेसिलस थुरिंजिएंसिस से लेके आए हैं हम इसको, क्रिस्टल जीन या क्रिस्टल प्रोटीन भी कहते हैं इसको। अब एक और है पीड़क प्रतिरोधी पौधे, और क्या बनाए हमने, एक तो बीटी कॉटन बनाया हुआ है, एक हमने बनाया है पीड़क प्रतिरोधी। क्या होते हैं पीड़क प्रतिरोधी, ये रोग प्रतिरोधी है। देखो प्रतिरोधी शब्द हमेशा रोग से है, ये रोग प्रतिरोधी में आएगा।
क्वेश्चन को पूछ सकते हैं कि भाई एक जैव प्रौद्योगिकी का उपयोग रोग प्रतिरोधी किस्में बनाने में कैसे यूज किया हुआ है। तो ये क्या है, एक हमारे पास बेचारा जिसको हमने षड्यंत्र के तहत मारा है, मेलेनोगाइडिन इनकोग्निटा, इसका नाम याद रखें। ये एक गोल कृमि था जो तंबाकू के अंदर बीमारी फैलाता है, नॉट रोग कहते हैं इसको। कौन सा रोग? Not disease. ये क्या करता था, तंबाकू के अंदर ऐसे गुच्छे बना लेता, नॉट बना देता था। देखो गुच्छे दिख रहे हैं तंबाकू के अंदर। अब हम बड़े परेशान, तंबाकू खराब हो जाती है, है ना, जो तंबाकू है वो खराब हो जाती है। तो इसके लिए क्या किया गया, हमने BIOTECHNOLOGY का यूज किया। क्या किया हमने, आरएनए इंटरफेरेंस। तो आरएनए इंटरफेरेंस पे भी बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, क्यों किया गया ये मेलेनो, ये जो है ना मेलेनोगाइन इनकोग्निटा को मारने के लिए जो हमने टेक्निक यूज की है उसका नाम क्या है, आरएनए, आरएनए इंटरफेस, ठीक है। और इसी का हिंदी नाम क्या है, आरएनए अंतरक्षण या अंतरक्षण, ठीक है। तो भाई इस पे भी बहुत सारे सवाल आए हुए हैं। हमने क्या किया है, इनके संक्रमण को रोकने के लिए एक अनोखी विधि यूज की जिसको हम क्या कह रहे हैं, आरएनए अंतर्क्षेप या आरएनए इंटरफेरेंस। हिंदी और इंग्लिश दोनों नाम याद रखें। एक और नाम इसका आरएनए आई भी याद रखना है। इसका जीन कौन सा है, आरएनए आई जीन प्रवेश करवाया हमने इसको, इंटरफेरेंस से आई लिया हुआ है, ठीक है। किया क्या हमने, अभी समझाती हूँ मैं आपको, पहले इसको पढ़ लो। इसमें हम क्या कर रहे हैं, आरएनए, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है भाई आरएनए इंटरफेरेंस क्या है। तो भाई आरएनए अंतःक्षेप एक विधि है जिसमें हम क्या कर रहे हैं, यूकैरियोटिक जीवों की कोशिका सुरक्षा कर रहे हैं। और ये रहा टॉपिक, ये भी मॉडल पेपर के अंदर है, इस साल के तीनों मॉडल पेपर में से किसी में था ये, ठीक है। आरएनए अंतःक्षेप क्या कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, भाई ये दोनों ही चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही कह चुकी हूँ। चैप्टर नंबर 11, चैप्टर नंबर 12, चैप्टर नंबर 5, चैप्टर नंबर 6 से एक बड़ा क्वेश्चन जरूर आना है। बाकी ब्लूप्रिंट आप देख लें, आपके अगर कोई बोर्ड में ऐसा ब्लूप्रिंट दे रखा हो तो। बाकी इनमें से भाई छोटा और बड़ा एक क्वेश्चन जरूर आएगा, कहीं ना कहीं मिलेगा आपको ये चैप्टर। आरएनए अंतर्क्षेप क्या है, तो हमने कहा हम क्या कर रहे हैं, आरएनए में कुछ चेंज कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है हम डायरेक्टली आरएनए में कोई चेंज नहीं कर सकते। हम आरएनए में चेंज करना चाहते हैं तो हमें डीएनए में चेंज करना पड़ता है, है ना, क्योंकि डीएनए से ही आरएनए बनता है, एमआरएनए। तो अभी क्या किया हमने, इसको सुने एक बार पढ़ लेंगे फिर मैं आपको समझाऊंगी फिर से। यूकैरियोटिक जीवों में कोशिकीय सुरक्षा की एक विधि, आपसे पूछ ले आरएनए इंटरसेप्ट क्या है, तो पहले तो आपको पता होना चाहिए हम ये यूज क्यों कर रहे हैं। हम इसको रोग प्रतिरोधी के रूप में यूज कर रहे हैं, ठीक है, ये बात हो गई। मेलेनोगाइडिन को मारने के लिए यूज कर रहे हैं।
आरएनए अंतःक्षेप, आरएनए इंटरफेरेंस एक जैविक प्रक्रिया है जिसमें आरएनए अणु विशिष्ट एमआरएनए अणुओं को निष्क्रिय कर जीन की अभिव्यक्ति को रोक देते हैं। ये आपको परिभाषा लिखनी है। अगर आरएनए अंतःक्षेप आपसे पूछ ले तो परिभाषा ये वाली आएगी। ये रही परिभाषा, ये ऊपर वाली, ये परिभाषा हो गई। ठीक है, क्या करते हैं हम इसमें? इसमें हम आरएनए का एक अणु विशिष्ट एमआरएनए बना लेते हैं और एमआरएनए अणुओं को उस कोशिका के अंदर प्रवेश करवा देते हैं, जिससे कि उसका खुद का एमआरएनए निष्क्रिय हो जाता है। अब कैसे निष्क्रिय हो जाता है मैं आपको समझाऊंगी अभी। इस विधि में द्विरज्जु की कौन सा आरएनए डाल रहे हैं? डबल स्टैंडर्ड आरएनए, जो जीव के किसी वांछित जीन से संबंधित होता है। डबल स्टैंडर्ड आरएनए की मैंने आपको एक खूबी बताई थी कि हमेशा जब भी डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है, लेकिन आरएनए से प्रोटीन हमेशा तब बनता है जब हमारा आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड हो। जब भी आरएनए को अपना पेयर मिल जाता है, मतलब वो डबल स्टैंडर्ड हो जाता है, तो कभी उससे प्रोटीन नहीं बनता। तो हम यहाँ पे यही काम यूज करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, वो जो मेलेनोगाइडिन है ना, वो एक विषैला प्रोटीन बना रहा है जिससे तंबाकू को नुकसान हो रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, मेलेनोगाइडिन के आरएनए को डबल कर देंगे, डबल स्टैंडर्ड बना देंगे उसको, ताकि उससे वो प्रोटीन ही नहीं बने और हमें, हम, मतलब हमारे तंबाकू को नुकसान भी ना हो। ठीक है, उस जीन को अनुलेखित एमआरएनए या निष्क्रियण कर देते हैं, जिससे क्या होगा, एमआरएनए की अनुपस्थिति में संबंधित प्रोटीन का निर्माण नहीं होगा। ठीक है, वो प्रोटीन ही नहीं बनेगा, हमने डबल स्टैंडर्ड कर दिया आरएनए को तो प्रोटीन बनेगा नहीं। अब क्या करते हैं सुनो, यहाँ पे मैं आपको पहले पढ़ा देती हूँ, फिर मैं उसको समझाऊंगी, क्योंकि मुझे प्लेन बोर्ड पे समझाना पड़ेगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एग्रोबैक्टीरियम संवाहक का उपयोग करके सूत्रकृमि विशिष्ट जीएनए को पोषी परपोषी पौधे में प्रवेश कराया जा चुका है। हमने इसको क्या किया है, तंबाकू के अंदर डाल दिया। किसकी सहायता से, एग्रोबैक्टीरियम की सहायता से। इससे पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था, एग्रोबैक्टीरियम पौधों को, पौधों में कोई जीन प्रवेश करवाने के लिए करते हैं। हमने क्या किया, तंबाकू के अंदर, तंबाकू के अंदर एग्रोबैक्टीरियम, जिसमें से कौन सा प्लाज्मिड निकलता है, टीआई प्लाज्मिड बनता है ना, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। एग्रोबैक्टीरियम में कौन सा प्लाज्मिड होता है, टीआई प्लाज्मिड। इसका फुल फॉर्म क्या है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस। टीआई प्लाज्मिड में हमने हमारा जो आरएनए था उसको डाल दिया। आरएनए तो क्या डीएनए ही डालेंगे, फिर उससे आरएनए बनेगा। जब मेलेनोगाइडिन इस तंबाकू को खाएगा तो वो आरएनए उसके अंदर चला जाएगा और डबल कर देगा मेलेनोगाइडिन के आरएनए को, डबल स्टैंडर्ड बनाएगा। कैसे बनाएगा अभी समझा रही हूँ। डीएनए का प्रवेश इस प्रकार कराया जाता है कि परपोषी कोशिका में अर्थ यानी कि सेंस और एंटीसेंस आरएनए का निर्माण हो जाए। ये सब समझा रही हूं मैं, पहले इसको पढ़ो। वैसे तो आपने सबने पढ़ लिया है क्योंकि हम One Shot कर रहे हैं, ठीक है। ये दोनों आरएनए एक दूसरे के पूरक होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। सेंस और एंटीसेंस दोनों एक दूसरे के पेयर होते हैं, जो द्विसूत्री आरएनए का निर्माण करते हैं, जिसे आरएनए अंतःक्षेप प्रारंभ हो जाता है और इसी कारण ये सूत्रकृमि के विशेष दूत आरएनए को निष्क्रिय कर देते हैं। अब सुनो, ये तो हो गई लिखने के बाद, ठीक है। मेनली बच्चों को दिक्कत आती है कि लिखे कैसे। देखो क्या किया हमने, हमने क्या करा, तंबाकू लिया, ये तंबाकू है, इसका पौधा है, ठीक है। हमने क्या किया, मेलेनोगाइडिन, ये मेलेनोगाइडिन का कीड़ा था जो तंबाकू, ये मेलेनोगाइडिन है, मेलाइडे गाइन, ठीक है, ये मेलाइडेगाइन का कीड़ा है बच्चों, इसकी मात्रा हटा देती हूं मैं, मेलाइडेगाइन, ठीक है। अभी क्या है, मेलाइडेगाइन में एक जीन पड़ा हुआ है, ये वाला, ये डीएनए, ठीक है, डीएनए में ही जीन्स होते हैं। मैं यहाँ पे बना रही हूँ, ये इसके अंदर का ही कामकाज है, ये पूरा मेलाडोगाइनिन के अंदर की बात कर रहे हैं। आपको पता है डीएनए से क्या बनता है, पहले एमआरएनए बनता है, ठीक है, ये एमआरएनए बनता है और एमआरएनए से प्रोटीन बनती है, ये बात आपको पता है। तो इसमें एक ऐसी प्रोटीन बन रही है जो तंबाकू को नुकसान पहुंचा रही है, तंबाकू की जड़ों को। तो हमने क्या किया, हमने इसका डीएनए लिया, यहां से इस डीएनए को निकाला, ठीक है, और उस डीएनए को किसमें प्रवेश करवा दिया, इस डीएनए को एग्रोबैक्टीरियम के अंदर प्रवेश करवा दिया। ये डीएनए यहाँ पे एग्रोबैक्टीरियम के प्लाज्मिड के साथ जोड़ दिया, ये जोड़ दिया। अब क्या होगा, सेम कहानी, यहाँ डीएनए से क्या बनेगा, आरएनए बनेगा, लेकिन हमने क्या किया, ऐसे दो डीएनए ले लिए, मतलब एक यहाँ पे डीएनए लिया और एक यहाँ पे डीएनए लिया। तो भाई एक और हमने एग्रोबैक्टीरियम की सेल ले ली, यहाँ पे भी सेम हमने डीएनए ले लिया, सेम हमने मेलेनोगाइडिन का डीएनए लिया। कौन सा डीएनए लिया, जिससे ये डेंजरस प्रोटीन बन रही है, ये दोनों ले लिए। अब आपको पता है डीएनए से आरएनए बनेगा, तो यहाँ पे भी क्या हुआ, डीएनए से एमआरएनए बना और यहाँ पे भी डीएनए से एमआरएनए बना। अब आपको पता होना चाहिए कि ये एमआरएनए और ये एमआरएनए एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होंगे, क्योंकि ये सेम डीएनए से बने हुए हैं, ठीक है, सेम डीएनए से बने होते तो इसमें भी वही चीज होगी जो यहां वाले एमआरएनए में बनी है। अब दो चीजें यहाँ पे दी है, सेंस आरएनए और एंटी सेंस आरएनए। क्या होता है देखो, जो आरएनए कोई प्रोटीन बनाता है, जो आरएनए कोई प्रोटीन बनाता है उसको हम कहते हैं सेंस आरएनए, और जो आरएनए कोई प्रोटीन नहीं बनाता उसको हम कहते हैं एंटी सेंस आरएनए। अब इस डीएनए, डीएनए तो डबल स्टैंडर्ड होता है, आपको पता है डीएनए कैसा होता है, डबल स्टैंडर्ड होता है ना, लेकिन डीएनए के सिर्फ एक टेम्पलेट से ही एमआरएनए बनता है, दोनों टेम्पलेट से एमआरएनए नहीं बनता, और इसीलिए नहीं बनता क्योंकि फिर दोनों एमआरएनए जुड़ जाएंगे, ठीक है, और फिर प्रोटीन नहीं बनेगा। तो हमने क्या किया, यहां से एक एमआरएनए बनाया, यहां से दूसरा एमआरएनए बनाया। अब मान लो ये वो प्रोटीन है, ये वो प्रोटीन है जिससे कि क्या हो रहा है, जो डिजीज है वो फैल रही थी, ठीक है, ये डिजीज जो है वो फैल रही थी। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ। देखो ये डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है, लेकिन डीएनए से हमेशा एक ही एमआरएनए बनता है। हमने क्या किया, वो जो डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, हमको पता है हमें तो एक ही एमआरएनए बनाना है, तो हमने एक डीएनए का एक टुकड़ा इधर डाल दिया, दूसरा टुकड़ा उधर डाल दिया और दो एमआरएनए बना दिए। इस एमआरएनए से विषैला प्रोटीन बन रहा है, जैसा कि यहां बन रहा था, तो इसको मैं कह रही हूं कि ये सेंस आरएनए है। सेंस का मतलब जो कोई हमें सेंस दे रहा है, भाई प्रोटीन तो यही बना रहा है। ये वाला एमआरएनए फर्जी है, इससे ये वाला प्रोटीन नहीं बन रहा, तो इसे हम कह रहे हैं एंटी सेंस। बीमारी वाला प्रोटीन नहीं बनाता ये, और इसी का हम काम मिलेंगे। अब हमने क्या किया, ये वाला एमआरएनए और ये वाला एमआरएनए मिला दिया, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, अलग-अलग डीएनए, एक इस डीएनए से बना है, एक इस डीएनए से बना है, तो कॉम्प्लीमेंट्री है क्योंकि डीएनए आपस में कॉम्प्लीमेंट्री होता है। हमने दोनों एमआरएनए, एक तो हमने सेंस वाला ले लिया और एक हमने एंटी सेंस वाला ले लिया। एंटी सेंस, एएस मतलब एंटी सेंस, इन दोनों को मिला दिया। तो आपको पता है ये बिछड़े हुए, ये भी बिछड़ा हुआ, ये भी बिछड़ा हुआ, दोनों मिल गए, ठीक है। तो दोनों मिले तो ये डबल स्टैंडर्ड बन गया, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन गया। ये कुछ ऐसा है कि ये, ये भी बेचारा अकेला था, ये भी बेचारा अकेला था, ठीक है। तो भाई इन दोनों को पेयरिंग मिल गई, इन्होंने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बना लिया अपने आप को। अब ये डबल स्टैंडर्ड हो गए। अब आपको पता है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन गए तो कभी अलग होना चाहते नहीं है, लेकिन हम इसे अलग करेंगे। हमने क्या किया, यही डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ डाल दिया, तंबाकू के अंदर डाल दिया। ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए कहाँ डाल दिया, तंबाकू के अंदर डाल दिया। अब तंबाकू के अंदर एक अलग स्टोरी चल रही है। तंबाकू के अंदर क्या हुआ, ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए आ गया, ठीक है, ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए तंबाकू के अंदर आ गया। अब ये कीड़ा तंबाकू के अंदर गया, तंबाकू के अंदर आया मतलब तंबाकू की हर सेल के अंदर है, ठीक है। तो अब क्या कहानी रची जा रही है यहाँ पे देखो, ये तंबाकू है, ये तंबाकू की सेल है, इसके अंदर हमने डबल स्टैंडर्ड क्या डाल रखा है, हमारा डी आर एन ए डाल रखा है। डबल स्टैंडर्ड आरएनए कोई प्रोटीन तो बनाता नहीं है, ये डीएस आरएनए डाल दिया। अब ये मेलेनोगाइडिन इसको खाएगा, खाएगा मतलब इसकी सेल में जाएगा, तो मेलेनोगाइडिन जैसे ही इसके अंदर, ये मेलेनोगाइडिन, ठीक है, मेलेडोगाइडिन के अंदर जैसे इसको मेलेडोगाइडिन खाया या इसके अंदर गया तो ये डबल स्टैंडर्ड डीएनए इसके अंदर जाएगा ना, भाई खाएगा तो सेल जाएगी इसके अंदर, सेल जाएगी तो डबल स्टैंडर्ड आरएनए भी जाएगा। अब ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए इसके अंदर चला गया, ये देखो ये चला गया भाई double standard RNA, DS RNA. Meloidogyne में क्या प्रोसेस हो रहा है? मेलेडोगाइडिन में अपना खुद का जो इसका डीएनए, जिसको मैं अब ग्रीन कलर का बना रही हूं, ये मेलेडोगाइनिन का डीएनए, मेलेडोगाइनिन के डीएनए ने एमआरएनए बनाया, वो जहरीली प्रोटीन बनाने के लिए, जहरीली प्रोटीन बनाने के लिए एमआरएनए बनाया, इससे इसको प्रोटीन बनानी है, लेकिन ये प्रोटीन नहीं बना पाएगा। क्यों नहीं बना पाएगा? क्योंकि हमने जो यहाँ पे देखो, मैंने बनाया भी येलो येलो इसीलिए, इसका एमआरएनए हमने पहले से ही इसके मेलिडोगाइनिन के डीएनए से एमआरएनए बना के रखा हुआ है। ये हमने एमआरएनए किससे बनाया है? मेलिडोगाइनिन के डीएनए से तो बनाया था, तो मेलेडोगाइनिन के डीएनए से पहले ही एमआरएनए बना के रखे हुए हमने। अब इनमें से एक एमआरएनए बोलेगा यार ये तो मेरा बिछड़ा हुआ पुराना एक्स बॉयफ्रेंड है भाई, ये व्हाइट वाला जो इसका पेयर है वो कहाँ चला जाएगा? यहाँ पे चला जाएगा, इसको पेयरिंग मिल जाएगी, बिछड़े हुए यार मिल जाएंगे भाई। तो यहाँ पे देखो ये, ये इसके साथ मिल गया, इसको छोड़ देगा। क्यों छोड़ेगा? क्योंकि जब ये यहाँ पे जाएगा तो इसके भी टुकड़े होंगे ऐसे, और टुकड़े होंगे तो टुकड़े होंगे तो ये बिछड़ जाएंगे, फिर से ये दूसरा गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ढूंढेंगे तो इनको पुराना वाला मिल जाएगा और ये डबल स्टैंडर्ड एमआरएनए बन जाएगा। अब ये जो पहले नॉर्मल एमआरएनए बन रहा था, प्रोटीन बना रहा था, अब वो डबल स्टैंडर्ड हो गया, तो डबल स्टैंडर्ड तो कुछ प्रोटीन बनाता ही नहीं है, तो हमारा काम खत्म। पॉइजनस जो चीज बन रही थी इसके अंदर रह के, तंबाकू के अंदर रह के ये जो पॉइजनस प्रोटीन बना रहा था वो अब नहीं बना पाएगा। ठीक है, समझ में आ गई बात। वैसे तो मैंने डिटेल क्लास में इसको और बेटर तरीके से, लेकिन फिर भी क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने एक बार फिर समझा दिया। तो हमने आरएनए इंटरफेरेंस का यूज करके ये क्या बनाया, तंबाकू के पौधे से, तंबाकू के पौधे को मेलेडोगाइनिन से छुटकारा दिलाया। ठीक है, समझ गए। अब जीन चिकित्सा, अब चिकित्सा के क्षेत्र में क्या उपयोग है, इस पे भी क्वेश्चन आता है। चिकित्सा के क्षेत्र में देखो पहले क्या करते थे हम, टीके लगाते थे, वैक्सीनेशन लगवाते थे। यहाँ पे हम बात करेंगे इंसुलिन की, मेनली हमें किसकी बात करनी है, इंसुलिन की। इसका एग्जाम्पल क्या है, इंसुलिन देना है आपको, और देना है एक जीन थेरेपी।
अगर क्वेश्चन आ जाए चिकित्सा के क्षेत्र में तो पहला इंसुलिन का एग्जाम्पल, दूसरा जीन थेरेपी का। पहले क्या करते थे हम, इंसुलिन को बाहर से लेते थे। ये ये यहाँ पे कुछ नहीं है बोलना चाह रहा है कि कई टीके जो हम लगाते हैं, जैसे अभी कोरोना वाला था, उसका टेस्ट जब हम करते हैं तो कोरोना वाला सबको सक्सेसफुल नहीं हुआ, किसी को उससे एलर्जी हो रही थी, किसी को बीपी बढ़ रहा था। तो जो भी टीके हम लगाते हैं, वैक्सीनेशन लगाते हैं, तो उसमें क्या होता है, कई बार किसी को, किसी भी ह्यूमन को उससे एलर्जी हो सकती है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? जैसे हमने इंसुलिन पहले किससे प्राप्त करते थे, पिग से, सुअर के इंसुलिन डीएनए को निकाल के उससे इंसुलिन बना के या डायरेक्ट इंसुलिन पिग का यूज करके हमारे शरीर में डाल देते थे इंसुलिन, क्योंकि उसका इंसुलिन और हमारा इंसुलिन सेम है 99%। लेकिन कुछ मनुष्य को उस इंसुलिन से एलर्जी होती थी, क्योंकि 99% सेम है, सबकी बॉडी इम्यून सिस्टम अलग अलग होता है, तो कुछ जो इंसान थे उसको वो पिग वाला इंसुलिन सूट नहीं करता था। तो अब हमें क्या करना पड़ा, हमने BIOTECHNOLOGY से इंसान का डीएनए ही यूज करके इंसान का ही इंसुलिन बनाना शुरू कर दिया। ठीक है, तो ये पूछते हैं कि जीन थेरेपी क्यों लाभदायक है, तो भाई ये है कि इससे कोई हानिकारक प्रभाव नहीं होता पुनर्योगत डीएनए से, क्योंकि वो खुद का ही डीएनए यूज कर रहे हैं। जैसे मान लो कोई टीके हैं, वो क्या कर सकते हैं, अगर किसी ह्यूमन बॉडी के अंदर उसको डाल दे तो हो सकता है वो टीका उसको रोग फैला दे, वो मरा हुआ प्रोटीन भी इंसान के लिए हो सकता है नुकसानदायक हो। तो पुनर्योगित प्रोटीन और उत्पाद के साथ ये समस्या नहीं होती। तो भाई जीन थेरेपी जो, जो हम करते हैं चिकित्सकीय क्षेत्र में, जो BIOTECHNOLOGY यूज करते हैं, उसमें ऐसे चांसेस नहीं होते, उसमें नुकसान नहीं होता, प्लस एलर्जी, संक्रमण, ऐसी समस्याएं नहीं होती। इसीलिए हम जीन चिकित्सा में जैव जो है क्षेत्र में जैव प्रौद्योगिकी का यूज कर रहे हैं। अभी तक हमने पूरे देश में 30 ऐसे औषधीय उत्पाद बनाए हैं BIOTECHNOLOGY से, जिसमें से 12 भारत के भारत में बिक्री हो रहे हैं, 12 तो भाई बेचे जा रहे हैं, 30 बनाए हैं, लेकिन हो सकता है कि जो बाकी के हैं वो सक्सेसफुल नहीं है, कोई एलर्जी कर रहे हो, कुछ भी रीजन हो उसका, तो 12 तो बेचे जा रहे हैं, मतलब सेफ है अभी तक। ठीक है, आनुवांशिक निर्मित इंसुलिन, इसी का एग्जाम्पल देना है और एक जीन थेरेपी का देना है आपको चिकित्सा के क्षेत्र में। इंसुलिन कैसे बनाया, देखो अभी मैंने कहा कि इंसुलिन जो है पिग से ले रहे थे तो नुकसानदायक था, तो हमने क्या किया, हमने सोचा हम क्यों ना इंसानों का डीएनए यूज करके ही इंसानों का इंसुलिन बना ले। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम थी। क्या प्रॉब्लम थी? प्रॉब्लम ये थी कि हमारा जो इंसुलिन है वो 3 पॉलीपेप्टाइड चेन बनती है। जब हमारा इंसुलिन डीएनए होता है, ये डीएनए है हमारा इंसुलिन का, ठीक है, इंसुलिन का डीएनए या जीन जो भी बोलो, उससे पहले एमआरएनए बनेगा और उस एमआरएनए से इंसुलिन बनेगा। लेकिन ये इंसुलिन वैसा इंसुलिन नहीं है, हम एक तरह से इसको कहते हैं प्री इंसुलिन है। इसमें प्रोसेसिंग होती है, हमने पढ़ा है ना पहले चैप्टर में भाई प्रोसेसिंग होती है, जीन से डायरेक्ट प्रोटीन नहीं बनता, जीन से एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से फिर एंट्रॉन एक्सॉन सब निकलते हैं, उसके बाद प्रोटीन बनता है। तो प्री इंसुलिन बनता है, उसमें तीन पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, एक होती है ए, एक होती है सी और एक होती है बी। ये बी बना रही हूँ ग्रीन वाली, ए सी बी। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है मॉडल पेपर के अंदर, ठीक है, कि हम इंसुलिन बनाने में BIOTECHNOLOGY का यूज क्यों कर रहे हैं, यही रीजन बता रही हूं मैं क्यों कर रहे हैं। अब क्या होता है, हम जब लैब के अंदर जो डीएनए से इंसुलिन बना रहे हैं उसमें ये वाली इंसुलिन बन रही है, लेकिन ये तो प्री इंसुलिन है। मेन इंसुलिन जब बनती है तो हमारी बॉडी के अंदर एक अभिक्रिया, एक प्रोसेस होता है जिसमें क्या किया जाता है, सी वाले को हटा दिया जाता है, सी वाले को हटा दिया जाता है जब प्रोसेसिंग होती है, और क्या रह जाती है, सिर्फ ए और बी रह जाती है, ए और बी वाली रह जाती है, सी वाली को हटा देते हैं, और ए और बी वाली को ही हम क्या कहते हैं, इंसुलिन कहते हैं। इसमें से सी हटाना पड़ेगा, लेकिन ये हम लैब में नहीं हटा पा रहे हैं, लैब में हम इसको हटा नहीं पा रहे हैं। तो अभी क्या सॉल्यूशन है, तो हमने यहाँ पे BIOTECHNOLOGY यूज की है। कैसे BIOTECHNOLOGY यूज की, ये देखो, ये बूचड़ खाने से पहले क्या करते थे भाई, पिग का लाते थे। बूचड़ खाना किसको कहते हैं, वही जहाँ पे पिग वगैरह जो है पाले जाते हैं, मारे जाते हैं, वहां की बात कर रहा है ये, ठीक है। सुअर और मवेशियों से, तो इससे क्या होता था, हमें एलर्जी होती थी, ठीक है। तो हमने क्या किया, प्रतिरक्षी प्रक्रियाएं होने लग गई, एंटीबॉडी बनने लग गए, एलर्जी होने लग गई, क्योंकि हम बाहर से कोई इंसुलिन डाल रहे हैं बॉडी के अंदर, कुछ इंसानों को, सबको नहीं। तो फिर हमने BIOTECHNOLOGY का यूज किया। अब मानव जो कैसे करा हम कर रहे हैं, पहले ये पढ़ लेते हैं। इंसुलिन कोड करने वाली जो जीन है वो प्लाज्मिड से जोड़कर पुनर्योगज डीएनए जीवाणु कोशिका में क्लोन करा के हमने क्या प्राप्त कर ली, पुनर्योगज इंसुलिन प्राप्त कर ली। कैसे की, हमने क्या किया, हमारा जीन निकाला डीएनए, ठीक है, वो जीन निकाला जो हमारी बॉडी में इंसुलिन बना रहा है, ठीक है, इंसुलिन वाला जीन निकाला। इसको क्या किया, इसको हमने पहले ये पता किया कि किससे ए पॉलीपेप्टाइड बन रही है, किससे बी पॉलीपेप्टाइड बन रहा है और किससे सी पॉलीपेप्टाइड, क्योंकि सब पहले एमआरएनए बनाएंगे, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, इस डीएनए के पहले देख लिया, जैसे यहां से ए बन रहा था, यहां से बी बन रहा था और यहां से सी बन रहा था। हमने पता कर लिया जीन सीक्वेंस देख के कि किससे ए बन रहा है, किससे बी बन रहा है। तो हमने सी को यहीं से हटा दिया, काटा यहां से अलग कर लिया, और ए और बी को भी अलग कर लिया।
ठीक है, अब हमने क्या किया, ए और बी को, सी को तो वहीं छोड़ दिया, एग्रोबैक्टीरियम ई कोलाई की सेल ली हमने, ई कोलाई, यहाँ पे भी हमने क्या किया, ई कोलाई लिया। अब हमने क्या किया, ए वाला डीएनए इधर डाल दिया और बी वाले पॉलीपेप्टाइड बनाने वाले का डीएनए इधर डाल दिया। बस अब तो कुछ काम ही नहीं है। ई कोलाई ने क्या किया, इसका एमआरएनए बनाया, इसने भी इसका एमआरएनए बनाया, दूसरी वाली सेल ने भी। अब इससे कौन सी पॉलीपेप्टाइड बनेगी, इस एमआरएनए से ए पॉलीपेप्टाइड बन गया, इस वाले से बी पॉलीपेप्टाइड बन गया। अब हमने इन दोनों को बाहर निकाल लिया, यहां से ए को बाहर निकाल लिया, यहां से बी को बाहर निकाल लिया। लैब में जाके हमने क्या किया, ए वाली पॉलीपेप्टाइड और बी वाली पॉलीपेप्टाइड को जोड़ दिया, सी हमने पहले ही बाहर कर दिया, तो ये हमारा इंसुलिन तैयार हो गया इंसानों वाला। क्योंकि हम लैब के अंदर सी को काट नहीं पा रहे थे, सी को अलग नहीं कर पा रहे थे, तो हमने डीएनए से ही गायब कर दिया उसको। ठीक है, बनाया ही सिर्फ ए बी और दोनों को ऐड करके हमने इंसुलिन बना दिया। इसके लिए हमने ई कोलाई को काम में लिया, प्लाज्मिड से जोड़ दिया। भाई प्लाज्मिड से जोड़ना पड़ेगा ना आपको, कॉपी बनानी है तो। ये तो मैंने खाली डीएनए बताया आपको, इसको कॉपी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, प्लाज्मिड से जोड़ेंगे। तो हमने ई कोलाई के प्लाज्मिड से जोड़ के इंसुलिन बना दिया। ठीक है, तो ये हमारा इंसुलिन बन गया। ये पूरी प्रोसेस समझाई हुई है। अच्छा, यहाँ पे एक बात आई हुई है कि ये किसने बनाया था, तो सबसे पहले एले लिली, एली लिली कंपनी ने बनाया था भाई, एले लिली, एली लिली कंपनी ने सबसे पहले इंसुलिन बनाया था। इसमें क्या होती है, वही ए बी चेन होती है, लेकिन जब और बॉन्ड कौन सा होता है इंसुलिन के अंदर, डाइसल्फाइड बॉन्ड होता है। ये देखो यहाँ पे, ये जो हमने ए सी ये, ठीक है, ये देखो यहाँ पे किया हुआ है, ये हमारा प्रो इंसुलिन है। इसमें ये वाली जो चेन थी सी वाली हमें खटक रही थी, तो हमने सी वाली को यहाँ पे हटाते हैं, हमारी बॉडी के अंदर हटाते हैं, और लैब में हमने दूसरे तरीके से हटा दिया। इनमें बॉन्ड कौन सा होता है, तो इनके ए और सी के मध्य जो नॉर्मल इंसुलिन होती है उसमें ए और बी के मध्य कौन से बॉन्ड होते हैं, डाई सल्फाइड बॉन्ड्स होते हैं, दो दो सल्फाइड है भाई, ठीक है, डाई सल्फाइड बॉन्ड है, ये ध्यान रखना है, इस पे क्वेश्चन आ सकता है कौन सा बॉन्ड होता है इंसुलिन के मध्य। ठीक है, उसके बाद है मनुष्य सभी स्तनधारियों में इंसुलिन का संश्लेषण एक प्राक इंसुलिन करवाते हैं। मैंने कहा था प्रो हार्मोन है, प्रो इंसुलिन है, क्योंकि इसके अंदर सी भी जुड़ा हुआ रहता है। अब हमने क्या किया, इसको क्रियाशील बनाने के लिए सी को हटाने की जरूरत पड़ती है, लेकिन हम वो हटा नहीं पा रहे थे, तो हमने पुनर्योगज डीएनए तकनीक का यूज करते हुए बिना सी पॉलीपेप्टाइड का इंसुलिन प्राप्त कर लिया। कैसे किया वो मैंने आपको बता दिया, वो आपको डायग्राम बनाना है। ठीक है, ई कोलाई में करा था, पहले ही बता दिया है, वहां पे देखो बोर्ड पे, ई कोलाई का प्रवेश करें, ई कोलाई में प्लाज्मिड के साथ जोड़ के हमने इंसुलिन प्राप्त की है।
ठीक है, डाइसल्फाइड बंध बना लिए, ए निकाला बी निकाला, दोनों में डाइसल्फाइड बंध बना के इंसुलिन बन गया, इंसुलिन का निर्माण कर दिया। ठीक, ये किसने किया है भाई? एली लिली कंपनी। ठीक है, तो ये ध्यान रखें, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। अच्छा, इंसुलिन की संरचना किसने बताई थी? सेंगर ने बताई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये जो संरचना है कि ए होता है, बी होता है, सी होता है, ये सेंगर ने बताई हुई है। अब है जीन चिकित्सा। दूसरा इसमें एग्जाम्पल क्या देना है? एक तो इंसुलिन देना है, दूसरा जीन चिकित्सा। जीन चिकित्सा क्या है? वो चार साल वाली लड़की की कहानी, ठीक है, जो मैंने आपको बताई थी, फोटो देख के आपको याद आ जाएगा। जीन थेरेपी क्या है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये किसी रोग या विकार के उपचार के लिए मनुष्य की कोशिका में आनुवंशिक पदार्थ प्रविष्ट करा देते हैं। मान लो आपको कोई बीमारी है तो आपके अंदर कोई ऐसा जीन डाल देंगे जिससे आपकी वो बीमारी खत्म हो जाए, तो वो क्या हो गया, जीन चिकित्सा हो गई। ठीक है, यही है जीन थेरेपी। इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है। जीन थेरेपी अनेक विधियों के मेल से बनी ऐसी चिकित्सीय प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी भ्रूण शिशु में चिन्हित किए गए जीन के दोषों का सुधार कर सकते हैं। आप में ही नहीं, अगर कोई न्यू बॉर्न बेबी है, मदर के स्टमक में है, वोम्ब में है, गर्भ में है, तब भी अगर आपको पता चल जाए कि इसको कोई बीमारी है तो वहां पे भी आप जीन प्रवेश करवा सकते हैं। ये जीन थेरेपी का कमाल है। कहाँ यूज किया है, एग्जाम्पल क्या देंगे, तो मैंने आपको बताया था एक चार साल की लड़की थी जिसको एक बीमारी थी स्किड। क्या फुल फॉर्म बताई थी इसकी? Severe combined immuno deficiency syndrome. इसको स्किड डिजीज थी। स्किड डिजीज में क्या होता है, जो एडीए, एडीए जीन होता है, कौन सा जीन? एडीए। इसकी फुल फॉर्म भी याद करनी है आपको। एडीए एक क्या होती है भाई, एडीए एक एंजाइम होता है और उसी से जो जीन बना रहा है उसको एडीए जीन बोलेंगे। तो एडीए एंजाइम की कमी हो जाती है। अब ये एडीए एंजाइम क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है, एडिनोसिन डीएमिनेज। इस एंजाइम की कमी हो जाती है जिसकी वजह से जो व्यक्ति होता है उसकी इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है। जैसे एड्स में कम हो जाती है इम्यूनिटी, वैसे यहाँ पे भी इम्यूनिटी कम हो जाती है। मतलब उसको कुछ भी हर थोड़े दिन में वो बीमार हो जाएगा और हो सकता है उस बीमारी की वजह से, मतलब सर्दी खांसी की वजह से भी उसकी डेथ हो सकती है, इतनी इम्यूनिटी वीक होती है। तो इस लड़की को ये बीमारी थी, ठीक है, चार साल की ये लड़की थी, इस लड़की को ये बीमारी थी और बीमारी का इलाज हम ढूंढ रहे थे। अब इस बीमारी के दो इलाज उस टाइम किए जाते थे। एडीए प्रतिरक्षी तंत्र के क्रियाकलापों के लिए आवश्यक होता है। भाई इसके बिना हमारा जो इम्यून सिस्टम है, प्रतिरक्षी तंत्र, वो काम नहीं करता। यह विकार एडीए की जन्मजात कमी के कारण होता है। ये पहले से ही उसमें जीन ही खराब है भाई, इसलिए एडीए नहीं बन पा रहा। तो हमने क्या किया, एंजाइम को कोड करने वाले जीन के विलोपन से होता है। इससे जो एडीए को बनाने वाला जीन है वही खराब है, तो वही एडीए प्रॉपरली नहीं बन रहा। अब इसके दो तरीके हैं। क्या दो तरीके हैं हमारे पास? तो इसके हमारे पास ये तरीका है कि पहला तो हमने इसका एक तरीका जो ढूंढा, वो ढूंढा कि हम इसका बोन मेरो यानी कि अस्थि मज्जा का ट्रांसप्लांट कर दे। अस्थि मज्जा, क्यों अस्थि मज्जा का ट्रांसप्लांट करेंगे भाई? क्योंकि आपको पता है हमारी जितनी भी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी ये सब कहाँ बनती है? बोन मेरो के अंदर बनती है। और इसमें क्या हो रहा है, इम्यूनिटी वीक हो रही है, मतलब डब्ल्यूबीसी खराब है इसकी, डब्ल्यूबीसी में एडीए का जीन नहीं बन रहा, जिसकी वजह से डब्ल्यूबीसी लड़ाई नहीं कर पा रही। तो हम इसकी बोन मेरो बदल दे। बोन मेरो बदल कैसे बदलते हैं, उसके लिए ऑपरेशन होता है, ठीक है, बोन मेरो ट्रांसप्लांट कर दे, प्रत्यारोपण। इसके लिए क्या किया जाता है, कोई भी एक व्यक्ति होता है, है ना, एक व्यक्ति है, उसकी यहाँ से बोन मेरो निकाल के रोगी के अंदर डाल देते हैं, ऑपरेशन कर देते हैं, अच्छा बोन मेरो डाल देते हैं। लेकिन ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि इससे आ, करके देखा ऐसा, लेकिन फिर भी उसकी जो सॉल्यूशन था वो नहीं कंप्लीट हुआ, मतलब उसको टेम्परेरी रिलैक्सेशन मिला, इतना स्ट्रॉन्ग उसको क्या नहीं मिला, रिस्पॉन्स नहीं मिला, फिर भी वो बीमार हो रहा था, इम्यूनिटी उसकी कमी थी। दूसरा हमने यूज किया कि इसको एडीए का एंजाइम दे दे, एडीए एंजाइम डाल दे, एडीए एंजाइम थेरेपी। इसमें क्या कर रहे हैं, इसमें हम ये कर रहे हैं कि रोज उसको एडीए एंजाइम नहीं बन रहा उसके अंदर, ठीक है, तो एडीए एंजाइम के रोज इंजेक्शन दिए जाए उसको, इंजेक्शन की सहायता से भाई उसको दवाई दी जाए, रोज हॉस्पिटल ले जाओ इंजेक्शन दिलवाओ, रोज हॉस्पिटल ले जाओ इंजेक्शन। लेकिन ये सब क्या थे, ये जो है परमानेंट इलाज नहीं है, इस यह या इससे कोई स्थायी परिणाम नहीं हो रहा या समाधान नहीं हो रहा था। भाई रोज रोज थोड़ी ना इंजेक्शन लगाने ले जाएंगे, खर्चा भी तो होगा, प्लस बोन मेरो से भी कोई फायदा नहीं हुआ। तो हमने क्या किया, हमारे पास तीसरी विधि जो है, जो सबसे अच्छी है, जो स्थायी बोल सकते हैं हम, वो थी gene therapy. Gene therapy use की हमने। अब जीन थेरेपी में हमने किया क्या, तो जीन थेरेपी में हमने उपयोग किया एक विषाणु का। अब आपको पता है, इससे पहले वाले चैप्टर में मैंने आपसे कहा था कि पौधों के लिए हम एग्रोबैक्टीरियम यूज करते हैं। देखो अभी कपास वाला जो हमने किया, उससे पहले हमने जो मेलेनोगाइडिन का इलाज किया, उसके लिए हमने एग्रोबैक्टीरियम यूज किया। पौधों के लिए एग्रोबैक्टीरियम प्लाज्मिड यूज करते हैं। जंतुओं के लिए कौन सा करते हैं, चैप्टर नंबर 11 कौन सा यूज करते हैं, रिट्रोवायरस। कौन सा वायरस यूज करते हैं, रिट्रोवायरस, जिसको हम क्या कहते हैं, पश्य विषाणु कहते हैं। पश्य विषाणु क्या होते हैं, पश्य विषाणु क्या होते हैं, जिनमें जेनेटिक जो मटेरियल होता है वो आरएनए होता है, ठीक है, आरएनए पाया जाता है इसमें, डीएनए नहीं होता। तो फिर ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, ये आरएनए से पहले डीएनए बनाते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करते हैं। ये इस बात को समझ लो पहले, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करते हैं।
जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रति अनुलेखन, ठीक है। अनुलेखन कैसा करते हैं, रिवर्स, और फिर उस डीएनए से वापस एमआरएनए बनाते हैं। लेकिन अब ये जो आपको पता है इस प्रोसेस में सेंट्रल डोगमा की विपरीत कहानी है ये, है ना। सेंट्रल डोगमा में क्या होता है, डीएनए से एमआरएनए बनता है, एमआरएनए से प्रोटीन बनता है। यहां पे क्या हो रहा है, आरएनए से पहले डीएनए बन रहा है, उल्टा सिस्टम, फिर आरएनए से प्रोटीन बनेगा। तो अभी हम जो ये एमआरएनए बनता है इसको एमआरएनए नहीं बोलते, इसको क्या बोलते हैं, सीडीएनए बोल देते हैं या सीआरएनए बोल देते हैं। भाई ये जो डीएनए बना है ना, ये आरएनए से बना है, उल्टी गंगा बही है, तो इसको हम क्या बोल देते हैं, सीडीएनए बोल देते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए। तो अभी कॉम्प्लीमेंट्री शब्द जहां पे आएगा डीएनए, उसका मतलब क्या है कि यहाँ पे आरएनए से डीएनए बना हुआ है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना क्योंकि अभी आने वाला है सीडीएनए शब्द, ठीक है, समझ गए। तो हमने क्या किया, पश्च विषाणु का यूज किया। कैसे किया सुनो, हमने क्या किया, हमने एक स्वस्थ व्यक्ति, एक स्वस्थ व्यक्ति जिसमें भाई डब्ल्यूबीसी थी, डब्ल्यूबीसी से एडीए का जीन निकाल लिया, एडीए का जीन निकाल लिया, ये रहा जीन, ठीक है। हमने इसको क्या किया, वायरस, पश्च विषाणु, पश्च विषाणु मतलब जीवाणु भोजी, जीवाणु भोजी। अब मेरे को ये मत पूछना, पूरा साल हो गया कि मैम जीवाणु क्यों लिख रहे हो आप, ये तो वायरस है। जीवाणु भोजी क्या होते हैं, जीवाणु भोजी ही वायरस होते हैं, ठीक है। जीवाणु भोजी जो जीवाणु को पहुंचाते हैं, जीवाणु भोजी विषाणु वायरस, इसको हम क्या कह रहे हैं, पश्च विषाणु है क्योंकि इसमें आरएनए है, आरएनए है, ठीक है। हमने क्या किया, इसका ये जीन निकाला एडीए का, और इससे क्या बना लिया, एमआरएनए बना लिया, लैब के अंदर बना लिया। इस एमआरएनए को, इसका एमआरएनए निकाल दिया, इसका एमआरएनए निकाल दिया, कलर अलग बना दूं, ये रहा हमारा एमआरएनए, एडीए का एमआरएनए, एडीए एमआरएनए बना लिया हमने, ठीक है। हमने पश्च विषाणु का एमआरएनए बाहर कर दिया और नॉर्मल आरएनए, और उसकी जगह क्या डाल दिया, हमारा ये वाला आरएनए। अब विषाणु क्या करेगा, अब विषाणु को हमने जो व्यक्ति था जिसको एडीए की डिजीज थी, वो लड़की, उसकी डब्ल्यूबीसी ली, ठीक है, उसकी डब्ल्यूबीसी ले ली, ये डब्ल्यूबीसी ले ली, डब्ल्यूबीसी पे इस वायरस को अटैक करवाया, तो डब्ल्यूबीसी पे ये वायरस जाएगा, और वायरस की क्या आदत है, खराब आदत है, अपना जो आरएनए है वो अंदर कोशिका में डाल के अपना रेप्लिकेशन करना, यही वायरस की कहानी है। तो वायरस ने क्या किया, वायरस को थोड़ी ना पता कि उसके अंदर हमने हमारा डी आरएनए डाल रखा है, उसका तो वो समझा अच्छा मेरा ही है, वो तो कॉपी कॉपी करे जा रहा है। अच्छा, इससे विषाणु को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो पहचानता नहीं है ना भाई। यहाँ पे आ क्या हुआ, ये वाला आरएनए यहाँ पे आ गया, आरएनए यहाँ पे आ गया। अब डब्ल्यूबीसी तो सेल है, सेल अपना काम करती है, सेल अपना काम करती है, और ये विषाणु का आरएनए अंदर जाके क्या करेगा, वही आरएनए से क्या बनाएगा, डीएनए बनाएगा। आपको इसको तो अपनी कॉपी बनानी है ना, तो ये क्या कर देगा, ये सीडीएनए बनाएगा। कौन सा डीएनए बनाएगा, सीडीएनए। क्यों सीडीएनए कह रहे हैं, ये बात मैं पिछले बोर्ड पे समझा चुकी हूँ। ये सीडीएनए बनाएगा, इस सीडीएनए से एमआरएनए बनेगा और एमआरएनए से एडीए प्रोटीन बनेगी, एडीए एंजाइम बनेगा। किसके अंदर, डब्ल्यूबीसी के अंदर। ऐसी बहुत सारी डब्ल्यूबीसी है हमारे पास। इन सब डब्ल्यूबीसी को जिसमें एडीए एंजाइम है, एडीए एंजाइम बना बना रही है या एडीए एंजाइम वाला एमआरएनए है, यही तो नहीं था उसके अंदर, इसीलिए एडीए एंजाइम नहीं बन रहा था। अब इसके अंदर आ गया है। इस डब्ल्यूबीसी को बॉडी, उस लड़की, उस गर्ल के अंदर प्रवेश करवा देंगे। ये डब्ल्यूबीसी डाल दी हमने, बस, तो उसकी डब्ल्यूबीसी प्रोड्यूस होती जाएगी। हाँ, यहाँ पे भी डब्ल्यूबीसी बार बार जरूर देनी पड़ेगी उसको, लेकिन ये थोड़ा सा लॉन्ग टर्म है, ठीक है। यहाँ पे वो उनके जैसा काम नहीं है, काफी दिनों तक जब तक ये डब्ल्यूबी डब्ल्यूबीसी जो है जिंदा रहेगी तब तक ये काम चलता रहेगा। हो सकता है डब्ल्यूबीसी सेल की तरह कॉपी भी बनाए अपनी। तो ये थोड़ा सक्सेसफुल था, सक्सेसफुल प्रोसेस था जीन थेरेपी। इसको कह रहे हैं हम जीन, हमने जीन डाला ना बच्चों, जीन डाला, ठीक है। तो हमने इसके लिए किसका यूज किया है, पश्च विषाणु का यूज किया है और डब्ल्यूबीसी का यूज किया है। इसको कह रहे हैं जीन थेरेपी। अब पढ़ लो ये क्या कह रहा है, क्या किया आपने, दोनों ही, इन दोनों ही विधियों से जो हमने दो बात बातें कही अभी, उससे कोई स्थायी उपचार नहीं मिलता। तो जीन थेरेपी के प्रथम पद में रोगी के रक्त से लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट किसको कह रहे हैं भाई, डब्ल्यूबीसी को, ठीक है, डब्ल्यूबीसी को लिम्फोसाइट कह रहे हैं, निकाल ली। और रेट्रोवायरस, रेट्रोवायरस वाहक, वो जो हमारा वायरस है, उसको काम में लेके हमने क्या किया, लिम्फोसाइट में फिर से एडीए बनाने वाला सीडीएनए प्रवेश करवा दिया, ठीक है। अब समझ में आया क्यों यहाँ पे सीडीएनए बोला है, क्योंकि भाई हमने इसको आरएनए दिया है, आरएनए से ये डीएनए बनाएगा, डीएनए से फिर एमआरएनए और फिर प्रोटीन बनेगी, तो सीडीएनए प्रवेश करा दिया। इन सुधार की गई लिम्फोसाइट को फिर से रोगी के शरीर में प्रवेश करवा देते हैं, ठीक है। ये रही जीन थेरेपी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई।
अभी के मॉडल पेपर में इस जो चार पांच हमने मॉडल पेपर किए हैं उसमें इस चैप्टर और इलेवन चैप्टर से बहुत क्वेश्चन है, ठीक है। आ जाओ, अब है आणविक निदान। ये भी जीन चिकित्सकीय विधि का ही एक क्या बोल सकते हैं, उपयोग बोल सकते हो, ठीक है। हालांकि इस पे अलग से भी क्वेश्चन आता है। आणविक निदान क्या है? आणविक निदान यानी कि मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। इसमें हम क्या करते हैं, देखो आजकल हम कोई भी बीमारी या जांच करवाते हैं, जांच करवाते हैं किसी भी बीमारी की, तो क्या करते हैं, यूरिन टेस्ट करते हैं, है ना, ब्लड टेस्ट करते हैं। अब उसकी रिपोर्ट, रिपोर्ट आती है दो तीन दिन में। प्लस दूसरा क्या है कि इन यूरिन में या ब्लड में अगर वो बीमारी करने वाला जो भी, अ, बैक्टीरिया है या वायरस है वो कम मात्रा में है तो वो डिटेक्ट नहीं हो पाता। वो हो सकता है जैसे एड्स का हमने पढ़ा, एड्स क्या करता है, एड्स को आप भले आपको अभी एड्स है और कल आपकी बॉडी में या महीने भर पहले आपकी बॉडी में एड्स का जो है कोई विषाणु आया है, लेकिन हमने पढ़ा है कि एड्स जो है पांच साल तक आपकी बॉडी के अंदर बिना कुछ प्रभाव डाले रह सकता है। पांच साल बाद उसके लक्षण दिखाई देते हैं। तो अगर पांच साल आप चेकअप भी करवाओगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आपको एड्स है, पांच से दस साल कम से कम। तो भाई ये जो छोटे-छोटे चीजें हैं जो डिटेक्ट नहीं हो पाती है, तो ये हमें बड़ी बीमारी कॉज कर सकती है। ब्लड टेस्ट या यूरिन टेस्ट में जो नहीं आ रही है तो उसका सॉल्यूशन क्या है, तो उसका जो नया एडवांस सॉल्यूशन है कि हम क्या करते हैं, मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस करते हैं, आणविक जांच करते हैं। अब ये आणविक जांच क्या होती है और वो कैसे की जाती है उसके बारे में पढ़ेंगे। पहले तो क्यों की जाती है, तो भाई कार्य की रोगों की पहचान के लिए करते हैं ये, किसी रोग के प्रभावी उपचार के लिए उसकी प्रारंभिक अवस्था में। देखो जितना जल्दी रोग आपको मिलेगा, डिजीज आपको मिलेगी, आप उतना ही जल्दी उपचार कर पाओगे। लेकिन ये जो यूरिन टेस्ट है, है ना, इन सब में क्या होती है भाई, बहुत टाइम लगता है, ऐसा संभव नहीं हो पाता। तो हमने क्या किया है, आणविक जांच की कुछ प्रक्रियाएं निकाली है, जैसे पुनर्योगज डीएनए प्रौद्योगिकी, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन पीसीआर, जिसका कोरोना में भी यूज किया है, आर, आ, जो आप आरटीपीसीआर बोलते हो, एंजाइम लिंक्ड एलिसा टेस्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एड्स वाले में भी पढ़ा हमने, इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, प्लस ये आणविक जांच के अंदर भी आता है, वहां पे भी मैंने समझाया था, यहाँ पे फिर समझाऊंगी थोड़ा सा, इतना डिटेल में हमें नहीं पढ़ना है एलिसा टेस्ट को, कई बच्चे उसको ग्रेजुएशन लेवल का पढ़ रहे हैं, नहीं पढ़ना, जितना एनसीईआरटी में दिया है भाई ये क्या काम आती है, कैसे काम करती है, बस उसका सिद्धांत क्या है ये ध्यान रखना है। तो हमने क्या किया, ये चीजें यूज की। अब ये कैसे यूज कर रहे हैं, तो किसी भी रोगजनक को तब तक हमें अंदेशा नहीं होता जब तक कि वो हमें डिटेक्ट नहीं हो, कोई लक्षण नहीं दिखे। लेकिन मैंने कहा भाई एड्स तो पाँच से सात दस साल बाद लक्षण देगा, तब तक तो वो आपकी इम्यून सिस्टम की बारह बजा चुका होगा पाँच छः साल में तो। इसीलिए हमें उसको इनिशियली स्टेज पे खोजना है और उसके लिए हम ये विधियां यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहली है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। पीसीआर पढ़ी है हमने इससे पहले वाले चैप्टर में। पीसीआर मेथड क्या है? Polymerase chain reaction full form है। ये क्या करता है, ये कोई भी डीएनए होता है उसकी मिनटों में लाखों कॉपी बना लेता है, ठीक है, लाखों कॉपीज बना देता है, ये लाखों कॉपीज बना लेता है। अब यूरिन टेस्ट में मान लो कोई कोई वायरस है, उसका कोई कुछ भी डीएनए घूम रहा है, वायरस है तो भाई उसका डीएनए आरएनए हमारी बॉडी के अंदर घूम रहा होगा, ठीक है। तो अभी वो क्या होता है, यूरिन टेस्ट में डिटेक्ट नहीं हो पाता क्योंकि यूरिन टेस्ट में डीएनए टेस्ट थोड़ी ना करते हैं। तो हम क्या करते हैं, आरपीपीसीआर, इसका पीसीआर कर देंगे। जो हमारा डीएनए है, कोशिका लेंगे, उसमें से डीएनए निकालेंगे, उसको पीसीआर कर देंगे। पीसीआर कर देंगे तो बहुत सारी कॉपीज में हो जाएगी। अब इन कॉपीज में क्योंकि वायरस है अंदर, तो वायरस आपको पता है वो हमारे डीएनए के साथ कंबाइन हो जाता है और कॉपी बनाता है, तो हमारे डीएनए के साथ वायरस का डीएनए भी कॉपी कर रहा होगा पीसीआर के अंदर। अब पहले की कंडीशन और अभी की कंडीशन सुनो। पहले क्या था, वो कम मात्रा में था, कोई चीज कम मात्रा में थी इसलिए डिटेक्ट नहीं हो रही थी। यहाँ पे हमने लाखों कॉपी बना ली है तो वो इजीली डिटेक्ट हो जाएगा। भाई इतने सारे घूम रहे हैं उसके डीएनए तो डिटेक्ट तो होगा ना। कोई चीज जैसे कम मात्रा में होती तो नहीं पता चलता, लेकिन ज्यादा मात्रा में तब पता चलता है। तो भाई अब इसकी मात्रा ज्यादा हो गई है उस वायरस के डीएनए की, तो अब वो इजीली डिटेक्ट हो पाएगा। तो पीसीआर मेथड का यूज करके हम क्या करते हैं, जैसे उपस्थिति का पता लगाया जा सकता है, बहुत कम संख्या में उपस्थित, पहले कम थे इसलिए नहीं हो रहे थे, हमने उसकी कॉपी बना ली कि डीएनए में भाई वायरस है, वायरस का डीएनए, तो पता कर लिया। दूसरा होता है एड्स के लिए हम जो करते हैं, आपको पता है एड्स के लिए पीसीआर भी करते हैं, एड्स के लिए एलिसा टेस्ट भी करते हैं, पीसीआर भी करते हैं, क्योंकि वही नंबर ऑफ कॉपीज बना देंगे उसकी, ठीक है। तो एक तो पीसीआर भी यूज करते हैं एड्स के लिए, और दूसरा हम क्या करते हैं, एलाइसा टेस्ट भी करते हैं। एलाइसा टेस्ट क्या है, एलाइसा टेस्ट में हम क्या कर रहे हैं, एलाइसा टेस्ट क्या है, इसमें हम क्या करते हैं, कौन सा, किस सिद्धांत पे काम करती है ये, एंटीजन, एंटीजन एंटीबॉडी प्रतिक्रिया पे। ये पूछा जाता है एलाइसा टेस्ट किस किस कॉन्सेप्ट में या किस प्रतिक्रिया पे काम करता है, एंटीजन एंटीबॉडी प्रतिक्रिया पे काम करता है। कैसे, इसमें क्या होता है, एक प्लेट रहती है, ठीक है, उसके ऊपर क्या लगे होते हैं, उसके ऊपर एंटीजन लगे होते हैं। एंटीजन्स क्या होते हैं, एक प्रोटीन होती है, हमारी बॉडी में एंटीजन क्या होता है? हमारी बॉडी में आपको ब्लड पढ़ाया था, ब्लड के ऊपर भी एंटीबॉडी एंटीजन होते हैं। कोई बाहर से अगर कोई प्रोटीन आता है तो उसको भी हम क्या कहते हैं, विषाणु या बैक्टीरिया आता है उसको भी एंटीजन ही कहते हैं। ये हम इम्यून वाले चैप्टर में पढ़ के आए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या होता है, एंटीजन होते हैं। ये एंटीजन किसके हैं? जैसे मान लो आप एड्स का टेस्ट करने वाले हो तो ये एड्स के एंटीजन है। मतलब एड्स जो वायरस है ना, एड्स वायरस है उसकी ये एड्स है। एड्स के वायरस पे कुछ प्रोटीन होते हैं जिसको हम एंटीजन कहते हैं, एचआईवी। ये प्रोटीन यहाँ लगे हुए हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमारा सीरम लेंगे, मतलब ब्लड में से सीरम निकाल लेंगे और सीरम को इस पर डालेंगे। अगर हमें एड्स है तो हमारी बॉडी ने उसके लिए थोड़े बहुत एंटीबॉडी बनाए होंगे। ऐसा तो नहीं है बिल्कुल एंटीबॉडी नहीं बना रखे, क्योंकि एड्स भाई धीरे धीरे हमारी टी सेल्स को मार देता है, लेकिन जब तक उसने टी सेल्स पे पूरा प्रकोप नहीं झाड़ा होता है तब तक तो हमारा बॉडी कुछ उसके लिए एंटीबॉडी बना रहा होगा। तो हमने क्या किया, हमारा ब्लड इस पे डाला, सीरम या ब्लड, वैसे तो सीरम डालते हैं, ब्लड डाला, ठीक है। हमारे ब्लड में क्या होंगे, इसके एंटीबॉडी घूम रहे हैं एड्स के, जो हमारी बॉडी ने बनाए हैं। अब आपको पता है एंटीबॉडी और एंटीजन एक दूसरे के दुश्मन होते हैं, ये मिल जाते हैं और एक दूसरे को मारते धारते हैं, ठीक है। तो ये जैसे ही आप इस पे डालोगे तो अगर आपके ब्लड में, अगर आपके ब्लड में एड्स के एंटीबॉडी है तो वो यहाँ आके चिपक जाएंगे, क्योंकि इनको इससे कॉम्बिनेशन करना होता है, प्यार है भाई दोनों में, ये चिपक जाएंगे। चिपकेंगे तो इस स्ट्रिप का, ये जो स्ट्रिप है एलाइसा की, उसका कलर चेंज हो जाता है, ठीक है। कलर अगर चेंज हो जाता है या नहीं होता है, जो भी केस है, तो भाई अगर कलर चेंज हो रहा है यानी कि एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो रही है मान लो, तो भाई आपको पता चल जाएगा कि एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन कब होगी, जब यहाँ पे एंटीबॉडी होंगे। यहाँ पे एंटीबॉडी कब होंगे, जब आदमी को एड्स है। अगर ये रिएक्शन नहीं होगी तो स्ट्रिप का कलर चेंज नहीं होता, या हल, देखो स्ट्रिप का कलर बहुत अलग अलग होता है, ऑरेंजिश रेडिश ऐसा भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कुछ रिएक्शन नहीं हुई, इसका मतलब आपकी बॉडी में इसके एंटीबॉडी नहीं है और आपको एड्स नहीं है। तो ये रिएक्शन हमें बताती है स्ट्रिप की। ये वैसा ही है जैसे हम वो प्रेगनेंसी किट का टेस्ट करते हैं, ठीक है, वैसा ही कुछ है, वो भी इसी, मतलब वो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन नहीं है, लेकिन वैसा ही कुछ है। कलर आया तो पॉजिटिव टेस्ट, नहीं आया तो नेगेटिव टेस्ट, ऐसा ही, ठीक है। तो ये एलिसा टेस्ट होता है। दूसरा है खोजी या प्रोब, ये भी आणविक निदान की ही एक विधि है, इसमें भी हम प्रोब यूज करते हैं। ये प्रोब कहाँ यूज किए हैं, इस पे भी क्वेश्चन आया है, प्रोब्स क्या है, और मैंने करवाया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मैंने करवाया प्रोब क्या है। प्रोब डीएनए के, ये एक बार बिहार बोर्ड के पेपर में आया हुआ भी है, इसलिए मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में करवाया था। प्रोब क्या है, जो मिक्स वाले करवाए हैं ना उसमें कहीं करवाया है मैंने। प्रोब क्या है, प्रोब डीएनए के छोटे खंड है जो रेडियो एक्टिव सूचक की तरह काम में लेते हैं। उसमें किसी रेडियो एक्टिव चीज को डीएनए से जोड़ देते हैं। आपको पता है जहां रेडियो एक्टिव होगा अपने आप को शो करेगा। तो हम क्या करते हैं, डीएनए के खोजी न्यूक्लियोटाइड के छोटे खंड हैं जो प्रवर्ध में अपने संपूरक खंड की पहचान कर सकते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री की पहचान कर देंगे ये 15 से 30। और ये क्या होते हैं, ये रेडियो एक्टिव होते हैं, ये शब्द लगाना मत भूलना। अब इस परिभाषा को कैसे लिखोगे सुनो, न्यूक्लियोटाइड के 15 से 30 क्षारक डीएनए रेडियो एक्टिव खंड, रेडियो एक्टिव शब्द जोड़ना, जो अपने संपूरक खंड की पहचान कर पाते हैं, खोजी या प्रॉब डीएनए या प्रॉब खंड कहलाते हैं। ठीक है, ये क्या करते हैं, इनमें रेडियो एक्टिव है तो ये जहां पे भी होते हैं ये अपने आप को शो कर देंगे। तो हम क्या करते हैं, डीएनए के ऐसे खंड बना लेते हैं जिसमें रेडियो एक्टिव अणुओं को जोड़ देते हैं। चिन्हित कर लिया, मान लो ये डीएनए के खंड है, ये रहे, इसमें कोई सीक्वेंस होगा है ना, सबका फिक्स अलग अलग, जैसे ए टी जी सी। इसमें से हम क्या करेंगे, ये जो ए टी जी सी है इसमें से किसी को रेडियो एक्टिव एडिनोसिन ले लेंगे या रेडियो एक्टिव ग्वानोसिन ले लेंगे, ऐसा रेडियो एक्टिव वाला ले लेंगे। तो मैं यहाँ पे जी रेडियो एक्टिव वाला ले लेती हूँ, ठीक है, यहाँ पे भी जी रेडियो एक्टिव वाला है, यहाँ पे भी जी रेडियो एक्टिव वाला है। ये प्रॉब है, 15 से 30 न्यूक्लियोटाइड के ही हैं, छोटे ही होते हैं। अब इसको हमने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में यूज किया हुआ है। अगर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग आपको याद है तो वहां पे हमने प्रॉब डाले थे पहचानने के लिए। डीएनए हमें पहचान में पकड़ में नहीं आता अगर उस जेल के अंदर, तो हम प्रॉब डालते हैं। इसको क्या करते हैं, इसको जो हमारा हमारे डीएनए के टुकड़े हैं, जैसे अगारोस जेल पे है ना, तो इसमें प्रॉब को डाल देते हैं। अब ये प्रॉब क्या होगा, प्रॉब क्या करेगा, अपने कॉम्प्लीमेंट्री को ढूंढेगा। डीएनए ये सिंगल स्टैंडर्ड है, इसको तो पेयर चाहिए, तो ये अपने पेयर को ढूंढेगा। यहाँ पे ये जैसे कि जी का पेयर कौन होता है, जी का पेयर सी होता है। तो अगर मान लो इसके पास सी है, इसके पास सी है, इसके पास सी है, मैं सिर्फ एक से समझा रही हूँ, ये सारे न्यूक्लियोटाइड के लिए। इसके पास सी है तो देखो ये कहाँ पे आके जुड़ जाएगा, ये इसके पास आके जुड़ जाएगा जी वाला, इन तीनों के पास। फिर हम इस पे ऑटो रेडियोग्राफी करेंगे, ऑटो रेडियोग्राफी करेंगे तो ऑटो रेडियोग्राफी में कौन पकड़ में आएगा, जी जी पकड़ में आ जाएगा। तो हमें पता, अगर जी पकड़ में, सी तो पकड़ में आएगा नहीं क्योंकि वो तो नॉर्मल है, हमें जी पकड़ में आएगा। व्हाइट वाले कौन से हैं, जी जी, ये जी, ये जी, ये जी। तो जब हम स्कैन करेंगे तो हमें ये चमकेगा जी वाला, तो हमें पता चल जाएगा अच्छा यहाँ जी है तो यहाँ पे सी होना चाहिए, यहाँ पे जी है तो यहाँ सी होना चाहिए, तो हम वहां से उसको पकड़ सकते हैं। अब ये काम कैसे लेते हैं, ये काम कैसे ले रहे हो कि मैम, तो भाई डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पड़ी है, उसमें यही तो किया हमने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में, डीएनए पहचानना है मर्डरर का डीएनए, और जो स्पॉट पे पड़ा डीएनए है, तो जो स्पॉट पे पड़ा डीएनए है उस पे जो हमें जिस पे शक होता है क्रिमिनल पे, उसके डीएनए को मैच करते हैं और जो स्पॉट पे पड़ा डीएनए उसको प्रॉप बना देते हैं, है ना, ऐसा प्रॉप बना दिया उसको। अब मर्डरर के डीएनए से मिलाएंगे तो भाई वो चिपक जाएगा उसके, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है, तो हमें पकड़ में आ जाएगा कि अच्छा यही इसी का डीएनए स्पॉट पे मिला है, तो वही तो किया हमने यहाँ पे। ये प्रॉब विधि का प्रयोग करते हैं। ऐसा हम बीमारियों के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है। संकरण को बाद में ऑटो रेडियोग्राफी, ऑटो रेडियोग्राफी अभी बोला ना, ऑटो रेडियोग्राफी में पकड़ में आ जाता है रेडियो एक्टिव अणु, तो भाई ये करके हम क्या कर सकते हैं, खोजी या प्रोब विधि कर सकते हैं, ठीक है। एलाइसा टेस्ट बता ही दिया मैंने आपको, एंटीजन एंटीबॉडी इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए ध्यान रखें। प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन किसी की भी जांच कर सकते हो आप, इससे लिमिटेड है, एंटीजन की कर सकते हो, कोई प्रोटीन पहचानना हो, कोई ग्लाइकोप्रोटीन पहचाननी हो तो आप प्रोब विधि का उपयोग कर सकते हैं। अब पारजनी जंतु जीएमओ की बात हमने की आगे, लेकिन जीएमओ के बारे में एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आया हुआ है, शायद इसी साल आया है। पारजीनी जंतु क्या है, छोटा भी आता है तो उसकी परिभाषा तो हमने देख ली। पारजीनी जंतु क्या है, ट्रांसजेनिक एनिमल भी कहते हैं, सब इसी के नाम है, जीएमओ, ट्रांसजेनिक एनिमल, पारजीनी जंतु, ये सब क्या होते हैं, ये परिभाषा हमने पहले लिख दी है कि उसके डीएनए में फेरबदल कर लेते हैं, आनुवंशिक पदार्थ में, डीएनए में, तो उससे जो जंतु बनते हैं, जो एनिमल बनते हैं, उसको क्या बोलते हैं, पारजीनी जंतु। यहाँ पे जीव शब्द आ जाए तो भी परिभाषा यही रहेगी, बस जंतु की जगह जीव आ जाएगा। पहले बता दिया मैंने जब ये शब्द आया था। हमने क्या किए हैं भाई, बहुत सारे जीव बनाए हैं, लेकिन सबसे ज्यादा क्या बनाए हैं, चूहे। ये बात आपको ध्यान रखनी है। 95%, 95% प्रतिशत हमने क्या बना रखे हैं, चूहे। और भी बनाए हैं, गाय, मछली वगैरह, ठीक है। पारजीनी जंतु में प्रवेश करा के सामान्य चूहों के आकार को 2 गुना वृद्धि कर दी हमने। बहुत सारे बनाए हैं, देखो भेड़ बनाई है हमने, चूहे बनाए हैं, ये तो हाइब्रिडाइजेशन से बनाई है। अब कुछ बंदर भी बनाए हैं। लेकिन हम पारजीनी जंतु क्यों बना रहे हैं, इनका क्या लाभ है, इस पे भी क्वेश्चन आया हुआ है, तो क्यों का जवाब है ये। पहला, ये सामान्य कारण क्या है पारजीनी जंतु बनाने के लिए, और पारजीनी जंतु ही क्यों बना रहे हैं, इसका क्या रीजन है। तो भाई इनका सामान्य शरीर और क्रिया विकास, एक इंसान पे प्रयोग करने के लिए आपको भाई गट्स चाहिए, है ना, परमिशन चाहिए, नहीं तो इंसान मर जाएगा। प्लस इंसान के शरीर में बहुत इतना बड़ा शरीर, उसके अंदर इतने सारे जीन, उसके कंपैरिजन में एक चूहा या एक कोई छोटा कीट है, गिलहरी है, तो उसमें जीन्स कम होंगे, प्लस उसकी बॉडी हमारे अंडर में रह सकती है, क्या कर रही है क्या खा रही है उस पर हम कंट्रोल कर सकते हैं। इंसान क्या है, बावरा, कहना मानेगा नहीं, कल को डॉक्टर इसको कह दे शक्कर नहीं खाना तो वो चोरी चुपके शक्कर खाएगा, है ना। तो जीवों पे पहले तो इनकी जो क्रियाविधि है, इनकी जो फिजियोलॉजी है, वो हमसे थोड़ी सी इजी है।
तो इसलिए इनका उपयोग करते हैं जीवों का। पारजीनी जंतु का निर्माण विशेषज्ञ के रूप में कर रहे हैं हम, विशेष रूप से इस प्रकार करते हैं कि जीनों के नियंत्रण और उनके शरीर के विकास और सामान्य कार्य पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जा सके। इसीलिए करते हैं कि हम इजीली इन पे अध्ययन कर सकते हैं। उदाहरण, विकास में भागीदारी जटिल कारक जैसे इंसुलिन की तरह विकास कारक अध्ययन। ठीक है, पहले हमने इंसुलिन पिग से ही बनाया था। दूसरी जाति के जीन्स को प्रवेश कराने के उपरांत उपरोक्त कारकों के निर्माण में होने वाले परिवर्तन से होने वाले जैविक प्रभाव का अध्ययन, कारकों के शरीर में जैविक भूमिका के बारे में सूचना मिलती है। कोई भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो तो इंसान के बजाय जानवरों पे करोगे, हालांकि इस पे भी भाई रूल्स हैं, अभी हम पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कुछ भी बना रहे हैं, तो भाई थोड़ा सा इजी रहता है। इंसान मर गया तो हाहाकार हो जाएगा, है ना। जानवरों पे आपको पता है इतना लोड नहीं लेते लोग, हालांकि अब लेने लग गए हैं, तो थोड़ा सा इजी रहता है। दूसरा, रोगों के अध्ययन में सहायक होते हैं। कोई भी आपको देखना है कि भाई ये क्यों हो रहा है रोग, तो आप किसी रोगी के शरीर से उसके जीन को निकाल के किसी जंतु में डाल के देख लो उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो रोगों के अध्ययन में थोड़ा सा सहायक है ये। जैसे कि हमने सिस्टिक फाइब्रोसिस, क्या होता है भाई सिस्टिक फाइब्रोसिस? ये रोग होता है लिवर के अंदर, सिस्टिक फाइब्रोसिस। रूमेटोइड्स है ना, गठिया रोग जो होता है, उसके बारे में काफी अध्ययन जो है वो जंतुओं के शरीर के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके ही पता किए हैं। दूसरा, जैविक उत्पाद मिल सकते हैं हमें इससे, ये इस पे क्वेश्चन आया हुआ है। जैविक उत्पाद के रूप में पारजीनी जंतुओं का क्या कंट्रीब्यूशन है? पारजीनी जंतुओं के लाभ बोल दो, पारजीनी जंतुओं का जैविक, हमने बायोलॉजिकल प्रोडक्ट कितने निकाले हैं, तो इस पे तो भाई शॉर्ट पे भी आया हुआ है। अक्सर कोई भी प्रोडक्ट है आप खरीदो तो वो महंगा पड़ता है, प्लस उसकी गारंटी नहीं रहती। जैसे बाहर से प्रोटीन ले रहे हो या बाहर से कैल्शियम ले रहे हो, है ना, बीच में वो कैल्शियम की गोली आई थी, उस पर काफ़ी हाहाकार मच गया था कि बिना डॉक्टर की सलाह के ऐसे कैल्शियम नहीं लेना है वरना आपको नुकसान हो सकता है। तो भाई महंगा होता है, प्लस उसके रिस्क भी रहते हैं, है ना। जैसे आजकल जो बॉडी बनाते हैं बॉडी बिल्डर, वो भाई बाहर से वो प्रोटीन वोटीन लेते हैं, उस पर भी लोग मना करने लग गए ना कि बाहर से ये बना हुआ प्रोटीन नहीं लेना, नेचुरल डाइट लो, अंडे लो, पनीर लो, लेकिन वो बना हुआ प्रोटीन मत लो, ठीक है। तो डीएनए के भाग होते हैं ये, और इनसे जैविक उत्पाद, कौन सा जैविक उत्पाद प्राप्त किया है, ये बहुत फेमस एग्जांपल एमसीक्यू का भी और सबका। मानव प्रोटीन एक अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो कि एम्फीसीमा के निदान में, एम्फीसीमा एक बीमारी होती है, उसके निदान में जो लोग धूम्रपान करते हैं उनको ज्यादा होती है, ठीक है। तो उसके इलाज में उनमें क्या होता है, एक प्रोटीन की कमी हो जाती है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, वो बनाया हमने, कैसे बनाया, उसका जीन किसी पारजीनी जंतु के अंदर डाल दिया, कॉपी बनाई, प्रोटीन बनाया और उसको प्रोडक्ट के रूप में बाहर बेचने लग गए। तो एम्फीसीमा के उपचार में हमने किया हुआ है। जैविक उत्पाद के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है, इसको ध्यान से देख लो क्या क्या लिखना है।
उसके बाद फिनाइल क्यूटोनूरिया का और रेशा के लिए हमने भाई एक निदान हेतु काम किया है। 1970 में एक पारजीनी गाय, ये भी बड़ी फेमस है, इस पे भी क्वेश्चन है, ये दोनों पे क्वेश्चन आया हुआ है। रोजी गाय पे, ये एमसीक्यू पे भी है, शॉर्ट टाइप पे भी आया हुआ है। रोजी गाय में कौन सा प्रोटीन डाला हमने, इस पे अल्फा लैक्टो एल्बुमिन, एमसीक्यू में किया भी हमने, सब क्वेश्चन कर लिए हैं भाई एमसीक्यू। मैं बार बार कह रही हूँ कि जो बच्चे एमसीक्यू, जिसके पास अब टाइम नहीं है, रिवीजन करना चाहते हो, एमसीक्यू वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और जो बैच से जुड़े हुए हैं वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं उनके पास, उनके पास काफ़ी चीज़ें हैं, टेस्ट भी है। एमसीक्यू तो छोड़ना ही मत, एमसीक्यू और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने एग्जाम की तैयारी के हिसाब से दिए उनको बिल्कुल मत छोड़ना, बिल्कुल मत छोड़ना, मैं बार बार कह रही हूँ, ठीक है। अल्फा लैक्टो एल्ब्यूमिन मिलता है जो मानव शिशु के अत्यधिक संतुलन और पोषक के काम आता है। ये इस पे क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन सा दूध के अंदर कौन सा प्रोटीन डाला हुआ है, है ना, रोजी गाय के अंदर रोजी गाय किस काम आती है, ऐसे भी आया हुआ है कि रोजी गाय का जैविक उत्पाद के रूप में क्या उपयोग है। तो भाई रोजी गाय का जैविक उत्पाद के रूप में ये उपयोग है कि उसके दूध में हमने क्या कर दिया, अल्फा लैक्टो एल्ब्यूमिन बनाना शुरू कर दिया, उसमें जीन डाल दिया, वो जीन डाल दिया तो जब तो दूध बना रही है तो दूध के अंदर भी अल्फा लैक्टो एल्ब्यूमिन नाम का प्रोटीन ज्यादा पाया जा रहा है, ठीक है, तो हमें फायदा हो रहा है, पोषक मिल रहा है, बाहर से प्रोटीन दवाइयां नहीं लेनी पड़ रही, दूध में ही सब कुछ आ रहा है रोजी गाय के अंदर। फिर है टीका सुरक्षा, जो भी आपको एक्सपेरिमेंट करना है वो आप क्या करो, डायरेक्ट इंसानों से पहले किस पे करेंगे, जानवरों पे करते हैं, चूहों पे करते हैं, ताकि जांच जो है इजी हो जाती है। जैसे पोलियो का जब हमने किया एक्सपेरिमेंट तो किस पे किया गया था, पारजीवी चूहों पे किया गया था, ठीक है। टीका सुरक्षा, पारजीवी मतलब इसमें हमने पोलियो का जीन डाल के देखा क्या हो रहा है इसके अंदर, फिर इसकी दवाई भी डाल के देखी क्या हो रहा है इसके अंदर, ऐसे। फिर है रासायनिक सुरक्षा परीक्षण, कुछ कोई चीज है वो कैसे टॉक्सिक है और कैसे टॉक्सिक नहीं है, अविषालुता सुरक्षा परीक्षण, कि मान लो आपने कोई वैक्सीन बनाया है, ये आपके लिए हार्मफुल है या नहीं है, इसका टेस्ट किस पे करोगे, तो इसका टेस्ट भी इन्हीं पे किया जाता है। तो भाई यह विधि औषधि विषाणु परीक्षण के लिए किया जाता है कि कोई मेडिसिन है उससे कोई एलर्जी तो नहीं हो रही। तो जैसे चूहे मेमेलिया है, हम भी मेमेलिया है, तो हमारे और उनमें काफ़ी समानताएं हैं, तो उस पर प्रयोग करके हम देख सकते हैं। पारजीवी जंतु से मिलने वाले कुछ जीन ऐसे अविषालु पदार्थों के प्रति प्रति संवेदनशील प्रति अति संवेदनशील होते हैं, जबकि अपारजीनी जंतु ऐसा नहीं करते। जो पारजीनी जंतु है, हमने उसमें कुछ जीन में फेरबदल किया हुआ है, तो उनकी प्रतिरोधक क्षमता एक नॉर्मल वाला जो जंतु है उससे ज़्यादा बेटर होती है।
और वो ज़्यादा सेंसिटिविटी भी बताते हैं, तो इसीलिए हम उन पे जो है नॉन टॉक्सिसिटी या टॉक्सिसिटी का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, कि वो कोई चीज़ हमारे लिए नुकसानदायक है या नहीं है, तो क्यों है, क्या हो रहा है, क्या प्रभाव हो रहे हैं, ये सब हम जंतुओं के अंदर, उन पारजीवी जंतुओं के अंदर डाल के देख सकते हैं। अब है नैतिक मुद्दे, इस पे ज़्यादा क्वेश्चन तो नहीं आया है लेकिन पढ़ लो क्या है नैतिक मुद्दे। अभी जस्ट मैंने कहा कि हम इंसानों पे नहीं करके जीवों पे कर रहे हैं, लेकिन वही क्रिश थ्री वाली मूवी का एग्जाम्पल दूंगी मैं कि उसने कितने भयानक प्रकार के जो है जीव बना रखे थे। तो कई बार हम कोई जीन किसी पारजीनी जंतु बना रहे हैं, फसलें तो ठीक है चलो कोई बात नहीं फसल का, लेकिन हमने कोई ऐसा जीन किसी जीव के अंदर डाल दिया जो हो सकता है बहुत भयानक हो, नुकसानदायक हो। जैसा वही क्रिश थ्री में उसने कैसे कैसे जीव बना दिए थे जो पृथ्वी का नुकसान करने में लगे हुए थे, भयानक थे, है ना, वो इंसानों के विरोध में काम कर रहे थे। तो कई बार पारजीनी जंतु हमेशा हमारे लिए लाभदायक हो ऐसा तो नहीं है, हम कोई अच्छा जीन उसमें प्रवेश करवाना चाह रहे हो लेकिन उसके जीन ने हमारे अच्छे वाले जीन से कोई गड़बड़ शड़बड़ कर दी और वो कुछ भयानक सा जीव बन गया, जैसे आग उगलने वाला ड्रैगन आ गया हमारे सामने, पूरी धरती पे आग उगले जा रहा है, है ना। कोई ऐसा मछली, आप पिराना मूवी देखी आपने? पिराना मूवी में क्या होता है, ये जो हॉलीवुड मूवी होती है ना उसमें ऐसा बहुत बताते हैं, वो एक ऐसी मछली बनाना चाहते हैं जो थोड़ी यूनिक हो, लेकिन वो ऐसी मछली बन जाती है जो इंसानों को खाना शुरू कर देती है। कोई डेंजरस, मान लो कोई ऐसा डॉग बना दिया जो अब चूहों के नहीं पीछे नहीं पड़ के इंसानों के पीछे खाने लग गया हो, है ना, वैम्पायर टाइप का कोई इंसान बन गया। तो भाई ऐसी चीज़ें भयानक प्रकार की नहीं बन जाए, इसके लिए हमें इस पे कंट्रोल करना है। अब ये कंट्रोल कैसे करें, तो जो भी एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं पारजीवी जंतुओं को बनाने के लिए, उनको गवर्नमेंट की अंडर में किया जाना चाहिए। जैसे वो डायनासोर, आपने वो जुरासिक पार्क भी देखी है, जुरासिक पार्क में उसने वो बना दिए डायनासोर, और फिर क्या हुआ, पूरा हाहाकार मच गया। हालांकि वो एक मूवी है लेकिन ऐसा हो सकता है। तो भाई सारी चीजें कंट्रोल में होनी चाहिए, जो भी फेरबदल आप कर रहे हो उस पर कोई कंट्रोल होना चाहिए, ऐसा नहीं आप कुछ भी उठा के बना रहे हो। तो बिना नियम कायदे के मनुष्य जीवधारियों पे किया जा रहा आनुवंशिक फेरबदल इसी आ, इसी तरह जारी नहीं रह सकता। भाई ऐसा नहीं आप कुछ भी बना दो, उपयोगी चीजें बनानी है आपको। मनुष्य के क्रियाकलापों के मूल्यांकन और नैतिक मायनों के अनुपालना के लिए बहुत आवश्यक है नैतिक मुद्दे, एथिकल वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है। अप्रत्याशित प्रयोगशाला में कुछ भी नहीं बना दें आप, और भयानक परिणाम हो सकते हैं। हो सकता है कि कोई ऐसा जेनेटिक मॉडिफाइड जीव बन जाए। अच्छा, एक क्वेश्चन आया हुआ है, पारजीनी जंतुओं के नुकसान क्या है? बच्चा हैरान, भाई हमें तो भाई उपयोगी बताए गए हैं, नुकसान तो बताया गया ही नहीं है। ये है नुकसान भाई, पारजीनी जीवों के क्या नुकसान हो सकते हैं?
ये क्वेश्चन भी मैंने करवाया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, शायद मॉडल पेपर के अंदर ही करवाया है किसी, ठीक है। तो ये नुकसान हो सकते हैं कि कोई भी पारजीवी जंतु हो सकता है कुछ ऐसा अप्रत्याशित परिणाम लेके आ जाए। दूसरा, कुछ ऐसा भस्मासुर का मतलब राक्षस टाइप का कुछ बन जाए भाई, भस्मासुर मतलब कोई राक्षस जो पृथ्वी का विनाश करने पे तुला हुआ है, तो यहाँ पे भस्मासुर शब्द उसके लिए यूज कर रहे हैं जो मानव कल्याण के या पर्यावरण के या पृथ्वी के हित में नहीं हो। जैसे वो आग उगलने वाला ड्रैगन बन गया, इंसानों को खाने वाला कोई हिरण बना लिया, मछली बना ली, है ना। कोई एनाकोंडा मूवी आपने देखी, एनाकोंडा में भी उन्होंने चीन चेंज कर दिया उसका। तो भाई ऐसे कुछ भयानक सी चीजें नहीं बन जाए, तो ये नुकसान है पारजीवी कि कई बार वो फायदे की जगह हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, तबाही का कारण बन सकते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इनकी नियंत्रित करना है। तो अभी उसकी हमारे पास चुनौतियां हैं कि भाई पारजीनी जंतुओं पे क्या चुनौतियां हैं, पारजीनी जंतु बना रहे हैं, प्लस हम जो जेनेटिक इंजीनियरिंग कर रहे हैं, जीवों के प्रयोग कर रहे हैं, उस पर क्या चुनौतियां हैं। तो कई बार क्या होता है, हम जीन के साथ कुछ अन्य ऐसे जीन, मान लो आपने कोई वैक्सीनेशन बनाया, उसमें कोई ऐसा जीन आ गया जो आपके शरीर में एलर्जी उत्पन्न कर रहा है या आपकी इम्यून सिस्टम को नुकसान पहुंचा रहा है। एंटीबायोटिक प्रतिरोधकता आदि का प्रयोग भी किया जाता है। इसके उत्पाद कुछ मनुष्यों के लिए एलर्जी या प्रतिरक्षी क्रिया के रूप में भी हो सकते हैं। हो सकता है भाई, इसीलिए तो टेस्ट किया जाता है पहले, एकदम कोई वैक्सीन या दवाई बना के हम यूज नहीं करते। कोरोना में ऐसा नहीं किया, पहले बहुत सारे लोगों पे लगाया गया, जब उसके पॉजिटिव रिजल्ट आया उसके बाद दूसरों पे लगाया गया। ट्रांसजेनिक जीव दुर्घटनावश नियंत्रण से बाहर हो जाते हैं। मान लो आपने कोई ऐसा जीव बना लिया और लैब में रखा, डेंजर बन गया वो, आप उसका पूछताछ कर रहे हैं, गवर्नमेंट से परमिशन ले रहे हैं, क्या करें, वो वहां से भाग गया। वही हॉलीवुड मूवी में आपने देखा ही, एनाकोंडा भाग जाता है, है ना, लैब से। तो ऐसा कुछ हो सकता है। यह प्रभाव ऐसा ही हो सकता है जैसा किसी क्षेत्र में विजातीय बाहरी पौधे और जंतु के प्रवेश से होता है, और यह काइमेरिक प्रभाव कहलाता है। पूछ सकते हैं काइमेरिक प्रभाव क्या होता है, कि कोई पारजीनी जंतु, कोई पारजीनी जंतु में कुछ ऐसे प्रकार के जीन्स उलटफेर की वजह से बन जाए जो प्रकृति या पर्यावरण या जंतुओं के लिए नुकसानदायक या हानिकारक हो, तो उसे हम क्या कहते हैं, काइमेरिक प्रभाव। ठीक है, फसलों और मानव के लिए भी हानिकारक बन सकते हैं। चलो इंसान तो ठीक है, हो सकता है फसल के अंदर कोई ऐसा जीन गलती से चला गया जो फसल को बीमारी फैला दी, उल्टा काम कर दिया, वो उस बीमारी से तो इलाज कर दिया, कोई दूसरी बीमारी फैला दी। तो ये सारी चीजें हमें ध्यान रखनी है। हो सकता है कि आपने किसी कीड़े को मारने के लिए, जैसे मान लो हमने बीटी कॉटन बनाया, बीटी कॉटन जो है वो कीटों को मार रहा है, लेकिन उसका एक अच्छा फायदा क्या है कि वो दूसरे लाभदायक कीटों को नहीं मारता, सिर्फ नुकसानदायक कीटों को मारता है, इसीलिए इतना यूज में आ रहा है। लेकिन मान लो वो कुछ लाभदायक कीटों को भी मार ले जो परागण करता हो, मतलब पॉलिनेशन कर रहे हो। जैसे मान लो कोई मधुमक्खी है, वो उस पेड़ पे बैठ रही है, उसको कुछ ऐसा, उसका जूस पी रही है, मकरंद पी रही है, नेक्टर पी रही है, और उस मधुमक्खी में वो जीन चला गया और मधुमक्खियां मर गई सारी, तो पॉलिनेशन कौन करेगा भाई, इधर से उधर परागकणों को कौन पहुंचाएगा? तो ऐसा भी कई बार हो जाता है। ये सब नुकसान है भाई पारजीनी जंतुओं के, ध्यान रखिए। ये इस पे क्वेश्चन आ सकता है। क्या है भाई ये जीईएसी आया हुआ भी एक बार। जीईएसी एक भारत की संस्था है जो पारजीनी जंतु और आनुवांशिकी अभियांत्रिकी पे नियंत्रण रखती है कि भाई ऐसी गलत चीजें नहीं हो, औकात से बाहर काम नहीं करे, मानव कल्याण के लिए काम करे, कोई भयानक चीजें नहीं बना दे। इसकी फुल फॉर्म आपको याद करनी है, क्या है? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी, ठीक है, याद रखना है। इस पे क्वेश्चन दो तरह से बन सकता है, एक तो जीईएसी क्या है, तो ये रहा पैराग्राफ, ये लिखना है आपको, क्या काम करती है ये, ये आनुवांशिक अभियांत्रिकी पे होने वाले प्रयोगों पे नियंत्रण रखती है कि कोई गलत काम नहीं हो। दूसरा इसकी फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, वो भी आपको ध्यान रखनी है। ये रहा इसका क्या करती है ये, यह समिति जीएम शोधों तथा जन सेवाओं कार्य है भाई, जन सेवा जीईएसी का कार्य है और वैज्ञानिक जांच पे काम करेगी। भाई कोई इश्यू हो गया, कोई प्रॉब्लम हो गई तो उसका सॉर्ट आउट भी यही करेगी। मान लो जो वैज्ञानिक काम कर रहे हैं उनमें कोई अनबन हो गई कि वो एक कह रहा है ये नुकसानदायक है, एक कह रहा है ये फायदेमंद है, है ना, ऐसा होता है केसेस। अब है पेटेंट क्या होते हैं। पेटेंट क्या होते हैं, कोई भी चीज जब हम बनाते हैं, जैसे हमने बीटी कॉटन बनाया, बीटी कपास बनाया, तो हमने ब्रांड बनाना, एक तरह से आप समझ सकते हैं किसी चीज को अपनी ब्रांड बना देना, ठीक है। जैसे बीटी कॉटन, जैसे कोई चैनल है तो भाई उसका अपना ब्रांड है, जैसे Learn and Share है। अब Learn and Share के वीडियो आप किसी और पे दिखाओगे तो कॉपीराइट आ जाएगा, है ना। तो हमने क्या कर रखा है, कॉपी पेटेंट बना रखा है, पेटेंट बना रखा है। ऐसे ही ब्रांड होती है, जैसे रिबॉक है, है ना, अमूल है, तो भाई इनकी ब्रांड है, आप इनके प्रोडक्ट को कहीं और यूज नहीं कर सकते अपना प्रोडक्ट बना के, आप पे क्या हो जाएगा भाई, केस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, पेटेंट बनाना मतलब किसी भी चीज को एक नाम देना, अपने अधिकार में ले लेना कि ये चीज मेरी है, ये मोबाइल मैंने बनाया है, ये मेरा है, इस पे मेरा पेटेंट लगा हुआ है। अब ऐसा मोबाइल आप अपने कंपनी का नाम लगा के बेचोगे तो आप पकड़ में आ सकते हो। हालांकि ऐसा करते हैं लोग जब तक पकड़ में नहीं आते। सरकार द्वारा किसी भी वस्तु या सेवा की खोजकर्ता को, जिसने उसे खोजा है वाले को, वह अधिकार जो अन्य व्यक्ति को इस खोज के व्यावसायिक उपयोग से रोकता है, पेटेंट कहलाता है। ये परिभाषा हो गई।
कोई और उसको उपयोग नहीं कर सकता, और कर रहा है तो उसको कई बार क्या देना पड़ता है भाई, पैसा देना पड़ता है, ठीक है। ऐसा भी होता है कि मैंने पेटेंट बनाया, मैं कह रही हूँ ठीक है यूज कर लो, लेकिन इसका कमीशन मुझे दे दो, ऐसा भी कर सकते हैं, लेकिन परमिशन से होगा वो, ठीक है। पेटेंट किन के नियम क्या है इस पे पूछ सकते हैं, हालांकि कभी आया नहीं, लेकिन ठीक है। किसी आविष्कार हेतु या तो पेटेंट आपने कोई खोज की है उस पर आप कर सकते हो। पहले हो चुके किसी आविष्कार के सुधार, पहले कोई आविष्कार हुआ है उस पर आपने कोई इंप्रूवमेंट किया है उस पर पेटेंट मिल सकता है। किसी उत्पाद को बनाने की विधि के लिए पेटेंट मिल सकता है, और किसी विचार या अभिव्यक्ति या परिकल्पना के लिए पेटेंट, जैसे हम पढ़ते हैं ना कि ये भाई गॉस का नियम है, है ना, और ये इंसुलिन है वो एल ए लिली कंपनी ने बनाई है, कोई परिकल्पना दी हो, जैसे डार्विन की परिकल्पना है भाई चयन, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत, तो वो उसका है, उसको अभी कोई मैं बोल दूं कि आज मैंने प्राकृतिक वर्ण का सिद्धांत दिया तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वो तो डार्विन ने दिया है परिकल्पना पे। हालांकि अभी बहुत चेंज हो गए हैं पेटेंट पे, बहुत सारे नियमों को चेंज किया गया, अब हर किसी पे नहीं दिया जाता। अब पेटेंट की एक दुख भरी कहानी हमारे साथ जुड़ी हुई है जिसको आपको याद करना है कि इंडिया में जो बासमती चावल थे, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है इसलिए, बासमती चावल है वो हमारे यहाँ ऐसा कहा जा रहा है कि दो लाख से ज्यादा हमारे इंडिया में बासमती चावल की वैरायटी है। कुछ बुक्स पचास हजार भी बोल रही है, ठीक है, वो ऑप्शन देख लेना। एक कई बार एमसीक्यू के अंदर दो लाख है ही नहीं, पचास हजार है, तो आप पचास हजार भी एक बार के लिए याद रखें। पचास हजार जातियां हैं ऐसा लिखा हुआ है, शायद हमने एक एमसीक्यू किया है उसके अंदर, ठीक है। तो पचास हजार प्रजातियां हैं हमारे पास चावल की, और लाखों सालों से हमारे पुराने ग्रंथों में दो सौ, चार सौ साल, सात सौ साल पुराने ग्रंथों में चावल के बारे में, बासमती चावल के बारे में लिख रखा था। लेकिन एक यूएस की कंपनी है, उन्होंने कहा कि बासमती चावल तो भाई हमारा है, हमारे कंट्री से निकला हुआ है और हमने इसका पेटेंट के लिए उन्होंने फाइल कर दिया, ठीक है, कि ये हमारा है और इस पे जो भी अब, अब इसको यूज करेगा या ये ब्रांड का नेम यूज करेगा हमें कमीशन देगा। हालांकि ये पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि हमारे जो साइंटिस्ट थे उन्होंने पुराने जो ग्रंथ थे, पुरानी जो बुक्स थी और पुरानी जो उनके पास जितनी भी चीज़ें थी जो ये साबित करें कि बासमती चावल इंडिया का है, यहीं से पैदा हुआ है, और फिर उन्होंने ये पेटेंट बनने नहीं दिया। ऐसा ही बहुत सारी चीज़ों पे पेटेंट बनाए जा चुके हैं, जैसे कि हल्दी, नीम, इस पे लोगों ने हमसे हथिया लिए हैं पेटेंट, ये हमारे हैं भाई। हल्दी की प्रॉपर्टी के बारे में इंडिया से ज़्यादा कोई जान सकता है क्या? ये तो आजकल हम साइंस पढ़े हैं तो हम जानते हैं कि भाई हल्दी में एंटी बायोटिक जैसी प्रॉपर्टी होती है, या नीम जो है वो बहुत हेल्दी होता है, उसके अंदर भी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है। और हम तो हमारे पूर्वज पता नहीं कितने सालों से हल्दी और नीम यूज़ किए जा रहे हैं, साइंस ने तो अभी खोज की कि अच्छा उसमें ये जीन है, इसमें ये प्रोटीन है, तो ये इंडिया के हैं लेकिन कुछ नहीं कर सकते। तो कहीं पे तो हम लड़ाई लड़ रहे हैं अभी तक कि ये भाई हमारे हैं, ये चीज़ें तो हमारी है, आप कैसे कर सकते हो। तो भाई ये हल्दी वल्दी जो है, नीम वीम जो है, इन पे तो अब ऐसा रूल बनाया गया है कि जो प्राकृतिक चीजें आती है उसमें आप पेटेंट नहीं लगा सकते, क्योंकि आपने अगर उस प्राकृतिक चीज में कोई चेंज किया है तो आप उसको पेटेंट बना लो। अब आप ऐसा नहीं बोल सकते कि हल्दी, हल्दी में जो एंटीबायोटिक्स है वो मेरा पेटेंट है, मैंने बनाया है, आपने थोड़ी ना बनाया, वो तो पहले से लाखों सालों से उसके अंदर था, आपने खोजा है तो खोज का श्रेय आपको दे सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि हल्दी आपका पेटेंट बन गया, भाई हल्दी मेरी है क्योंकि मैंने इसके अंदर जो भी हल्दी यूज करेगा मेरे को उसका कमीशन देगा, ऐसा नहीं कर सकते। तो रूल बना दिए गए हैं जो आपको ये चार पांच रूल यहाँ पे है कि किस किस पे पेटेंट मिल सकता है, ठीक है, सब पे नहीं मिलेगा। अब है बायोपायरेसी। बायोपायरेसी मैंने आपको बताया था मूवीज पे भी की जाती है, है ना, कोई मूवी थिएटर में लगी है, कल लगी है, कल ही लोगों ने उसको लीक कर दी, कोई थिएटर में देखने ही नहीं गया, तो भाई वो जिसने बनाई है उसका तो नुकसान, थिएटर का नुकसान। तो बायोपायरेसी क्या होता है, किसी की भी पर्सनल या सरकारी भी, गवर्नमेंट ने जो बनाई है उनको बिना परमिशन के यूज करना, एक तरह से चोरी करना, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं बायो, बिना किसी संपूरक भुगतान के। या तो जैसे आप कोई मूवी अपने थिएटर में दिखाना चाहते हैं, जैसे सभी थिएटर में मूवी लगी है, तो वो क्या करते हैं, जिसने मूवी बनाई है उसको पैसा देंगे कि भाई हम हमारे थिएटर में ये मूवी दिखाएंगे, तो या तो आप उसके लिए कोई पेमेंट कर दो उसको, लेकिन बिना पेमेंट के चोरी चुपके किसी और की वस्तु को यूज करना, व्यक्तियों के बिना अधिकृत, आपको कोई राइट नहीं है, वही कॉपीराइट वाला इशू आ जाता है भाई, है ना, तो वो कॉपीराइट है ही नहीं आपको, आप जबरदस्ती उसका फोटो, उसकी इमेज यूज कर रहे हो, उसकी चीज यूज कर रहे हो, तो उसे हम कहते हैं बायोपायरेसी। ऐसा सब पे किया जाता है, पौधों के लिए, है ना, प्लांट्स के लिए, एनिमल्स पे भी होता है, और किसी भी चीज पे हो सकता है, अदर जितनी भी चीजें हैं, कोई मेडिसिन है, कोई मेडिसिन है, किसी पे भी बायोपायरेसी, मूवी पे भी होती है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि भाई बायो शब्द है तो हम थोड़ा सा जीव के बारे में ही बात करें तो ज्यादा बेटर है, ठीक है, पिक्चरों पे नहीं जाएंगे। जैव संसाधन में वह सभी जीवधारी वह शामिल होते हैं जिनका प्रयोग किसी लाभ के लिए किया जाता है। तो आप किसी की भी आ, बोल सकते हैं प्राकृतिक धरोहर को ऐसे काम में नहीं ले सकते कि भाई आज आपको मान लो कोई रिसर्च करनी है और आपको कोई चीन से कोई प्लांट लाना है, तो आपको चीन की परमिशन लेके उस प्लांट को इंडिया में लाना पड़ेगा।
कि हम ये प्लांट ले जाना चाह रहे हैं, उसके लिए लीगल जो भी प्रोसेस होगा। कोई आप जैसे देखते हो ना जू में भाई आ, बोलते हैं कि अटलांटिक का पांडा लेके आए हैं, फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि किसी जू के अंदर बड़ी भीड़ लगी हुई है, अटलांटिक का पांडा आया रखा हुआ है जू के अंदर, वो अटलांटिक का पांडा ऐसे नहीं आया है, उसके लिए बहुत लंबा प्रोसेस आपको करना पड़ेगा, उसकी परमिशन लेनी पड़ेगी कंट्री की वहां से लाने के लिए, ऐसा नहीं गए उठा लाए, पौधा चीज़ें सब कुछ, इसलिए एयरपोर्ट पे आप देखते हो सब चीज़ें चेक होती है, ठीक है। तो आप लीगली सोना, लोग सोना चोरी करते हैं ना दुबई वगैरह से सोना उठा लाते हैं चोरी चुपके, पकड़े भी जाते हैं, स्मगलिंग कहते हैं फिर उसको, बायोपायरेसी का दूसरा ही नाम स्मगलिंग भी है, ठीक है। तो राष्ट्रीय जैव संसाधनों और जुड़े हुए पारंपरिक ज्ञान से समृद्ध है। हमारा देश बड़ा ही समृद्ध था, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, चोरी कर लेते हैं, है ना, पेटेंट बना देते हैं उसका, है ना, बिना परमिशन के यूज कर लेते हैं। जैसे शेर वगैरह आपने देखा मार मार के बॉर्डर क्रॉस कर लगा लेते हैं उनको, इलीगली होता है ये काम, लेकिन ये सब बायोपायरेसी के अंदर आता है। तो भाई ये है बायोपायरेसी, इस पर शॉर्ट नोट आ सकता है। और इसी के साथ आज का हमारा जो One Shot है वो भी कंप्लीट होता है। लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेंगे। और भाई मेरी फिर से रिक्वेस्ट है, important question MCQ one shot को नहीं छोड़ें, ठीक है। स्पेशली जिनके एमसीक्यू आते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़रूर देखें। बहुत बार मतलब रिपीटेड क्वेश्चंस को मैंने वहाँ पे लिया है और मेरा ये मानना है, पहले मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है इस पर, क्या वीडियो बनाया हुआ है कि रिवीजन कैसे करें, उस पर भी मैंने इन बातों पे जोर दिया है, तो इसको बातों को ध्यान में रखें। मिलेंगे नेक्स्ट One Shot के अंदर। सभी को एग्जाम के लिए बार बार बेस्ट ऑफ लक, जब भी अच्छे से करें, तैयारी करें और रिजल्ट आने के बाद ज़रूर बताएं मैम को कि भाई कैसा रहा, क्या रहा। चलें मिलते हैं अगले One Shot.